कि आप सब लोग आपको मेरी आवाज ठीक से सुनाई दे रही होगी और मैं आपको एकदम अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा होगा तो इस जर्नी को शुरू करने से पहले हमारा टेंपरमेंट पॉजटिव होना इस रियली इंपॉटेंट तो आज हम पूरे साल का एक फेट प्लैन बनाएंगे मेरा पढ़ाने का क्या स्टाइल है उससे आपको थोड़ा सामय वाकिफ करवाऊंगा and ultimately हम लोग एक रोड मैप तयार करेंगे जो कि हम लोग पूरी साल फॉलो कर रहे होंगे and I wish कि आप लोग मेरे बताय हुए रोड मैप पर जरूर चलेंगे पिछली बार काफी सारे अरजुनाज थे जो हमारे साथ जुड़े हुए थे और I felt really privileged कि मेरे को दोनों अरजुना पढ़ाने का मौका मिला अरजुना 1.0 and अरजुना 2.0 and काफी सारे अरजुनाज अब लक्षियंस बन चुके है and काफी सारे और भी नए स्टूडेंट्स हैं जो कि शायद मुझसे नहीं पढ़े हुँगे तो उनको एक बार मेरे बारे में भी सारी बाते पता होनी चाहिए मैं जब भी अपना पहला सेशन लेता हूँ एक पूरे साल का पहला सेशन उसमें मैं अपने बारे में कुछ चीजें स्टूडेंट्स के साथ साजा करता हूँ उन्हें बताता हूँ और इस session में बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं करने वाले हम लोग 50% पढ़ाई करेंगे 50% हम लोग discussion करेंगे कि इस पूरी साल क्या होने वाला है and उस 50% discussion में आपको मुझसे दोस्ती करनी है और मुझे आपसे दोस्ती करनी है मेरा पहला session हमेशा इसी चीज के लिए devoted होता है कि मैं students को अपना दोस्त बना पाऊं आप मुझे अपना guru माने या ना माने उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं है वह चीज मुझे लगता है कि हमें बाकी लोगों से थोड़ा सा अलग बनाती है and मैं आपके साथ यह जो academic journey है यह तो share करने ही वाला हूं लेकिन जब आप मुझे अपना बड़ा भाई consider करेंगे और आप मेरे सामने सारी अपनी problems खोल के रख देंगे तो आप मान के चलिए कि मैं आपको एक दम right guidance दे रहा हूँगा because जिस phase में आप हैं उसी phase में मैं भी हूँ मैं भी एक student हूँ एक teacher के साथ साथ और मैं अभी भी अपनी पढ़ाई कर रहा हूँ और मैं अगले 10-15-20 साल भी शायद अपनी पढ़ाई continue रखूँगा या फिर उसके बाद भी इतना तो मैंने सोचा है कि मैं कभी पढ़ना नहीं छोड़ने वाला हमेशा मेरी पढ़ाई continue चलती रहेगी तो मैं आपके साथ एक student mindset से भी connected हूँ तो वो चीज जो है हम लोगों के बीच में एक अलग से string create करती है एक अलग से bond create करती है और वो bond बहुत pure है पिछली बार जो जिर्फ और सिर्फ नए students के लिए है नए लोग जो जार्विस आर्मी के member बनने वाले हैं उनके लिए है तो हम लोग आज काफी सारी बाते करेंगे एकदम मान के रखिए कि दिल खोल के आपके सामने मैं रख दूँगा और उसके बाद आपकी मर्जी आप इस journey को कैसे देख बस आपको daily अपना time जो है इमानदारी से हमको देते रहना है तो अगर हम शुरू करने के लिए तयार है इस session को तो एक बार फटा-फट से लाल कलर के दिलों की बारिश कर दीजिए रुकने नहीं चाहिए लाल कलर के दिल उनसे हमें बहुत जादा लगाव है मेरे दोस्तों सबसे पहले क्योंकि आप अगर मुझसे पढ़ चुके हैं तो well and good आप मेरे बारे में अच्छी खासी बाते जानते होंगे हम लोग बैच के बीच में भी कई बार कुछ मैटपोन किससे share करते रहते हैं और अगर आप मुझे नहीं जानते तो बहुत जरूरी है आपको मुझ सेशन लेता हूं मैं अपने स्टूरेंट्स को अपने बारे में जरूर बताता हूं because I've been a mediocre student initially मैं academics पर बहुत ज्यादा फोकस नहीं था लेकिन उसके बाद मैंने academics को कुछ अलग नजरिये से देखना शुरू किया और बहुत सारे किरतिमान बनाए और वो किरतिमान जो है वो इन goals को अभी से perceive करना start करें मेरी life में कोई ऐसा नहीं था जिसको मैं एकदम live example मानूं कि इसने बहुत ज्यादा कुछ उखाड रखा है और उसको मैं exactly देखके अपनी life का road मैं बना पाऊ तो मेरे पास ऐसी inspirations बहुत कम थी इसलिए किताबों से एक लगाव हुआ और किताबी पात्रों से ही एक inspiration मिली जैसे मेरी inspiration है Leonardo da Vinci, Aristotle सहब, Kalam सहब जिनको अपने discipline के अलावा और भी काफी सारे disciplines की knowledge थी जैसे हम लोग तो biologist हैं आप Aristotle सहब के बारे में जानते होंगे that he is the father of biology पर आपको काफी चीज़ें नहीं पता होंगी he is a very well known name in philosophy also उनको अरस्तु कहा जाता अरस्तु और सुकरात की philosophy के बारे में आपने सुना होगा that is Aristotle and Socrates, drama में भी उनका बहुत important role था, he is father of zoology also, modern embryology में भी उनका बहुत important योगदान रहा है, यानि अपनी field के अलावा भी काफी fields पे उनकी master दी थी, it means that he was jack of all trades, उनको जो लगता था, जो दिखता था, वहीं से वो knowledge निकालने की कोशिश करते थे and this is such a positive thing, जो कि अगर हम अपनी life में 1% भी ला पाए, next level का मज़ा आ जाएगा भाई, अगर मैं आपको अपनी academic journey की बात बताऊं, तो I am a KVN, 12 साल की पढ़ाई मेरी केंद्र विद्याला से हुई है, because my father was an army officer, अभी पिता जी retire हो चुके है, उसके बाद I have been to a government university, जहां मैं topper रहा university का, उसके बाद I have done my masters in the field of biochemistry from central university, जहां पे I was unsurpassed record holder, जहां पे मेरे final semester और thesis defense में मेरे 99% marks मिले थे, और O plus grade मिला था, that was outstanding, and I was the only one to achieve that grade, and उसी के साथ-साथ मुझे gold medal और best thesis award भी दिया गया था, अपने academic journey के अंदर मैंने काफी सारे examinations qualify किये, अगर आप UG level पे बात करें, तो I have cracked NEET, PIMS, AICT, AIMS, AICT, Central University Common Entrance Test, जहां पे मेरी merit rank साथ थी, PG के अगर आप बात करें, तो IIT, Delhi द्वारा conducted, IIT जैम, IIT Bombay द्वारा conducted, IIT जैम, TIFR, जहां पे मैं हर्याना का topper था, and I was shortlisted for NCBS, that is National Center of Biological Sciences, AISR Mohali, AISR Pune, AISR Trivendram, NBRI, that is National Brain Research Institute, and उसके अलावा, और भी काफी सारे entrances, जैसे की CU, CET, PG, जिसमें मेरी merit rank first थी, और उसी के थुरू मैंने अपनी seat allot करवाई थी, then at the time of PhD, also IIT, गोहर्टी द्वारा conducted, IIT gate, and CU, CET, PhD, जहां पर मुझे अपनी PhD seat allot हुई थी, मेरा जो काम है, वो cancer के उपर है, और graphene quantum nanodots पर मैं काम करता हूँ, यानि I am a nanobio technologist आप कह सकते हैं, मेरे नाम पर 6 किताबे हैं, 19 research paper है, and भारत की नहीं बलकी पूरी दुनिया की सबसे 3 बड़े जो publication houses हैं, that is Springer, Elsevier, and उसके साथ Taylor and Francis, इस तीनों में हमारा paper आ चुका है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि Taylor and Francis में हमारा paper just last to last week ही confirm हुआ था, तब मुझे पता लगा था कि दुनिया की top 3 publications में हम कहीं कहीं काम कर चुके हैं, उसके अलावा इस बार हमने mad easy लिखी है, जिसको आपने बहुत जादा प्यार दिया, और best seller बना दिया, 15 दिन के अंदर अंदर, that was another level of satisfaction, उसके अलावा अगर बात करें research की, तो I worked as a scientist also, I was scientific officer at Axelogen Biotech, वहां मैंने research assistant के तौर पे join किया था, लेकिन later I became scientist, और अब मैं आपके साथ यहां physics वाला पे पढ़ा रहा हूँ, teaching करते हुए मुझे 8 साल हो गए है, and उसके अलावा there are a lot of places जहां पर मैं connected हूँ, अलग-अलग तरीके से, काफी सारे slum students हैं जिनके हम help करते हैं, जिसके लिए I have been given a lot of awards, काफी सारे ऐसे awards हैं जो मुझे मिले, जो कि national repute के हैं, जैसे कि higher commissioner medal, governor's award, भारत का fourth highest civilian honor, that is Padmasri, मैं बहुत भागेशाली हूँ कि उसके लिए मेरे इलाके से मुझे को संबोधित करने का मौका मिला, उसके लिए इस बार 2024 में मुझे को nominate किया गया था, हालाकि मुझे लगता है मेरी आकाद बहुत कम है अभी, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी चीज होती है, तो इनसे मुझे और motivation मिलती है life में, और ट्रेड़ना मिलती है बहतरीन काम करने की, उसके अलाबा भी काफी सारी चीजें हैं, जो हम शेयर करते रहेंगे, अभी exactly इतना ध्यान भी नहीं आ रहा की, और क्या-क्या है, लेकिन बहुत सारी चीजें हैं, बहुत मझेदार चीजें हैं, वो सारी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग अपनी जर्णी में आगे बढ़ेंगे तो this was me और यह सब बताने का सिर्फ एक ही मोटो है कि I am academically credible person, मैं आपको बिल्कुल यह सला नहीं दे सकता कि swimming कैसे करनी है, मैं आपको बिल्कुल सला नहीं दे सकता कि meditation कैसे करनी है, I am not a pro in that, but मेरे दोस्त जिस चीज में मैंने अपने, you know, जिन्दगी के काफे सारे साल दिये हैं, उस चीज में I hold great credibility, when it comes to academics, I am an Indian record holder, an Asian record holder, and 100 से भी ज्यादा scientist की team के साथ, ESN publication के साथ मिल करके हमने इस बार Guinness Book of World Records को भी attempt किया था, and वो भी हम लोग ले academics में तो मेरी काबिलियत का लोहा मान सकते हैं, कि यहाँ पर अगर मैं आपको कुछ सला दूँगा कि कैसे पढ़ना है, कैसे productive रहना है, कैसे कम टाइम में ज्यादा outcome लाना है, कैसे अलग-अलग competitive examinations को फोड़ना है, तो वो सला आपके लिए एकदम concrete होंगी, मैंने खुद उ सारी चीजों को आजमा कर देखा है, और मुझे results मिले हैं, मैं खुद आपके सामने खड़ा हूँ दोस्ते, और पिछली साल से इस साल का introduction हमारा बड़ा है, और अगली साल मैं guarantee कह रहा हूँ, इस से बड़ा introduction होगा, क्योंकि हम रुकने वाले नहीं है, हम कभी यह नहीं सोच के बिल्कुल भी नजदीक नहीं हूँ, मुझे और काम करना है, और महनत करनी है, और भैतर पढ़ाई करनी है, और serious होना है अपनी research को ले करके, और आपको भी थोड़ा सा और serious बनाना है अपनी पढ़ाई को ले करके, तो रुकेंगे हम नहीं, and that is the only only thing that I would like to tell you guys, कि अगर आप committed हो, अगर आप disciplined हो, I am not from another planet, मैंने कुछ अलग नहीं किया दोस्त, लेकिन मैंने जो भी किया, daily किया, the day I stepped in my graduation, तब से लेकर आज तक एक भी दिन ऐसा नहीं रहा, जिस दिन मैंने पढ़ाई ना करी हो, चाहे मैं बिमार हूँ, तो मैं audio content को consume करूँगा, या video content को consume करू रही है, कोई नया concept मिल रहा है, चाहे वो academic हो, चाहे non academic हो, लेकिन इस दिमाग में daily चीज़े जाती है, तो एक layer, जो knowledge की आपके दिमाग में है, उसके उपर, you are about to make another layer, and so on, ऐसे करके, आप बहुत बड़ा महल खड़ा कर सकते हो, knowledge का अपने दिमाग में, and इस चीज़ की अगर आप यंग हो, और आप determined हो, आप अपने आपको बहुत discipline मानते हो, या discipline होने की कोशिश कर रहे हो, और अगले कुछ महिनों में, आप अपने आपको पूरा का पूरा पढ़ाई के लिए devote करने के लिए तयार हो, तो आपकी journey बहुत खास होगी, honestly, मैं genuinely बता रहा हूँ बहुत मज़ा आजाएगा आपको, सर एज क्या है आपकी, यार 11 मई को मैं 27 साल का हो जाओंगा, अभी मेरी उम्र 26 साल है, और बदे आने वाला है, एक महिना है, I am expecting a lot of gifts from you है न, पेटियम नंबर मैं दे दूँगा, उस पे कुछ-कुछ भेशते रहना भाई, यहाँ पर ए इन में से कुछ P आपको आज से ही शुरू कर देने हैं, और आज मैं आपको वो P जो है शुरू कर के दूँगा, है न, आज हम इसी पे काम कर रहे होंगे, पहला P है प्रॉपर, दूसरा P है प्लैनिंग, तीसरा P है प्रिवेंट्स, चोथा P है पूर, पाच्वा P है पर्फॉर्मेंस, पाच्वों को एक साथ एक सेंटेंस में लगाएंगे तो आपको कुछ अनोखा मिलेगा, प्रॉपर प्लैनिंग, प्रिवेंट्स, पूर, पॉफॉर्मेंस, अगर आप चाहते हो कि आपके एग्जामिनेशन में आपकी पॉफॉर्मेंस लेकिन बेवकूफ नहीं बनाऊंगा, मा की कसम, है न, प्रॉपर प्लैनिंग में हम आज एक-एक एक एलिमेंट के बारे में चर्चा करेंगे, कि आपको एग्जेक्ली नीट एग्जामिनेशन को क्राक करने के लिए क्या-क्या चाहिए, उससे बाहर मच जाएगा, एक सफ कि आप मुँ ऐसा बेंगन जैसा बना के बैठे हो, सॉलेनम मेलॉन जीना जैसा नहीं मेरे भाई, सीरियसनेस और सिंसेरनेस में फर्क है, यू नीड टो बिकम सिंसेर, यू नीड नाट टो बिकम सीरियस, खुश रहो जिंदिगी में, मजा करो, पढ़ाई कर ली 6 गंटे अगर आप अपने काम को इमानदारी से डेली-डेली कर रहे हो, तो आपको रिवार्ड मिलना चाहिए, आपको गिफ्ट मिलना चाहिए, और वो गिफ्ट क्या है, खुशी ही तो है, अगर आज आपने अपना काम रात के 8 बजे खतम कर दिया, क्या प्रॉब्लम है 10 बजे तक बर्डन मत करना, बहुत कच्ची सी उमर है, बहुत कच्चा सा दिमाग है, बहुत नाजुक सी उमर में न, बहुत बड़ा सपना देख लिया है हमने इस दुनिया को ठीक करने का, डॉक्टर बनने का, लेकिन ये सपना पूरा थभी होगा, जब आप बहुत पॉजिटिव च एजुकेशन का मतलब ये नहीं होता कि मैं अपनी शिक्षा का घमंड खा जाओं और बाकी लोगों को दबा दूँ, नहीं, बलकि उसका मकसद ये है कि मैं औरों को एनलाइटन कर सको, औरों को एमपार कर सको, ये शिक्षा का असली महत्व है, तो आप शिक्षित होंगे, आ आप इस जर्नी के दौरान खुद हेल्दी थे, नहीं मेरे भाई, इसलिए आपको हर चीज सोच समझ के करनी है, और आराम आराम से चलना है, है ना, आप सीरियस होकर 12 घंटे भी पढ़ोगे, 6 घंटे का आउटपुट निकाल पाओगे, आप खुश रहकर 6 घंटे उस नई किताब के कवर फार देने में, उसमें किताब की इज़त चुपी हुई है, और आपको किताब की इज़त करनी है, आपको NCRT की इतनी इज़त करनी है कि कोई आपकी NCRT देखे, तो पहचान ना पाए कि ये NCRT है, उसके उपर हाथ के इतने निशान हो, मतलब अलग स तलग गंदे संदे हाथ लगे हुए हैं उसके उपर पेज पूरे सफेद से ब्राउन हो रखे हैं भाई हर एक लाइन इतनी बार हाइलाइटेट है एक पॉइंट इतनी बार हाइलाइटेड है कि आपके दिमाग में यह भी छपा हुआ है कि आपने उसे किस कलर से हाइलाइट किया, NCRT एक महासागर है, कहने को ये 200-300 पेज की किताब है, लेकिन इसको अगर आप explain करने पे आओगे, और एक ऐसे किताब लिखोगे, जो इसको decode कर रहे है, तो इसे double-triple page लग जाएंगे, it contains that very information in a consolidated space, ये बहुत ही जादा खतरनाक किताब है मेरे भाई, आज आपको इसका एक छोटा सा demo दूँगा, आज मैं जब आपको पहला topic पढ़ाऊंगा, तो आपको पता लगेगा कि NCRT कैसे पढ़ी जाती है, एंट तब आपको एक clarity आईगी, एक चीज दिखेगी, जो शायद आज तक ना दिखी हूँ, तो proper planning करेंगे हम लोग, सारी सारी चीजों के बारे में चर्चा करेंगे, जिससे हम अपने आपको खराब performance से बचा पाएं, lecture flow क्या होगा, मैं आपके लिए क्या करने वाला हूँ, सारी चीज़े आपको बताता हूँ, आराम से सुनिएगा, और ध्यान से इन सारी चीजों को आज ही embed करने की कोशिश करिएगा, सबसे पहली चीज है हमारे class notes, यानि जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँगा, तो मैं कभी भी कुछ लिखकर नहीं लेकर आता, topic के नाम के अलावा, यानि मैं हर चीज़ आपको लिखकर पढ़ाता हूँ, तो class notes आपको as it is मेरे साथ-साथ लिखने का पूरा मौका मिलेगा, क्योंकि मैं भी साथ-साथ ही लिख रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको NCRT reading class के अंदर ही कराता हूँ, यानि एक बार आपको मेरी annotated NCRT मेरे साथ-साथ रिड करनी है, तो मैंने आपको पहले पूरा content पढ़ाया, फिर मैंने आपको class में ही NCRT याद करा दी, सारी बातें यहाँ पर हो गई, फिर हम NCRT से related questions करते हैं हमारी किताब से, जिसका नाम है punch, objective NCRT punch से हमने शब्द बनाया, पंचायत, इसमें हमारे सारे भाई बैठते हैं, इसमें हम सरपंच होते हैं, बाकी सारे students बैठ करके एक fruitful discussion कर रहे होते हैं, अगर आपने punch नहीं देखी है, तो काफी मोटी किताब है, यह हमारी objective punch है, इस साल यह थोड़ी सी पतली हो जाएगी, मही में इसका नया edition आएगा, बट मैं still recommend करूँगा, अगर किसी को लेना है, त CPP देता हूँ, जिसमें आपको कुछ ऐसे questions मिलते हैं, जिनको practice करके आपकी NCRT पर command और strong होगी, प्लस मैं इसका solution भी बनाता हूँ, तो आप उन solutions को देखके नई नई चीजे सीख भी रखते सकते हो, अगली चीज आपको मिलती है हमारी mad easy, mad easy के जो notes हैं, ये भी आप ला सकते हो, अगर आपको class में notes नहीं बनाने, आप चाहते हो कि आपका main जो focus है, वो concept को समझने पर हो, तो मैंने already अपने handwritten notes की किताब launch कर दी है, जो की हाथ से लिखी हुई है, पूरी end to end, ये मेरी ही handwriting है, मेरे ही notes है, it is called as mad easy, आप आराम से इसक इस depend करती है, class में notes बनाना चाहते हो, तो भी that's completely fine, फिर आपको neat case सबसे ज़्यादा जरूरी PYQ, हम लोग 2013 से 2023 तक के और आपका paper जब 2024 का हो जाएगा, तो उसके questions भी incorporate कर रहे होंगे, यानि ये 11-12 साल के सवाल हम लोग आपके class में ही कर लेंगे, इसके अलावा, आपके minor test होंगे, और minor test के बाद आपके major test होंगे, AITS यानि All India Test Series होगी, यानि कि आपको मैं syllabus कम से कम 10 बार करा दूँगा, इसके अलावा और भी चीज़े हैं, these are the main things, इसके अलावा और भी चीज़े हैं, ये सारा नहीं है भाई, इसके अलावा मैं आपको अपने handwritten, small notes भी division भी कराऊंगा, यानि मैं कम से कम 10 बार आपको सारी चीज़े अलग-अलग style में पढ़ा चुका होंगा, अगर आप सिर्फ batch में serious हो, तो आपको कुछ और करने की जरुवत है ही नहीं, if you are serious with batch, अगर आपने ये batch ले लिया है, आप बहुत इमानदार हो, आप हर class को देख रहे हो, आपको कुछ भी करने की जरुवत नहीं है, किसी भी coaching institute का paper उठा के बैठ जाओ, सब questions की धजियां उड़ा दोगे, for sure, आराम से सारी चीज़े हो जाएंगी, ये सारी चीज़े लेक्चर के अंदर incorporated होती है, बोर्ड की भी पूरी तयारी यहीं पर हो जाएगी, टेंशन लेने की जरुत नहीं है, 100 में से 100 मारोगे, अपना व्यवहार टीचर के साथ अच्छा रखना, जिससे की आपको स्कूल में 30 में से 30 नंबर मिल जाएं, बाकी 70 में से 70 दिलाने की ज important है, सबसे पहले एक चीज जो important है, that is soul theory content, best theory content, soul theory content, जिसके अलावा आपको मुँ उठा कर कहीं और देखने की जरुवत नहीं है, और वो content आपको class में ही मिल जाएगा, यारनि अपना content, भाई की class का content, इसके अलावा आपको कहीं और नहीं जाना है, इतनी theory more than sufficient है, कुछ भी crack करने के लिए, कुछ भी मतलब कुछ भी, अब आप जितना उपर सोच सकते हो, वो आपके लिए बहतर है, जितना उपर सोच सकते हो, आप सोच लीजिए, ये theory content more than sufficient होने वाला है, more than ample होने वाला है, इसके बाद आपको चाहिए होती है practice, practice के लिए आपको batch में freely क्या मिल रह और DPP में कोई भी बात आपको नई मिले, तो एक technique जो कि हम हमेशा use करते आए है, उसका नाम क्या है, supplementation technique, इससे भागना नहीं है, इसको अपनाना है, supplementation technique, ये क्या होता है sir, मेरे भाई कई बार ऐसा होगा कि मैं जानबूझ के DPP में एक ऐसा सवाल दूँगा, जो आपसे न कि आप अगली बार जब ऐसा कोई सवाल देख रहे हों, तो आप उसकी धजी उड़ा पाए, this is called supplementation technique, कोई PY क्यों है, 2013 से पहले का, वो हथे चड़ गया भाया, और ऐसा लगा, ये तो नई NCRT पढ़के हो ही नहीं रहा है sir, क्या करें, डरने की जरुरत नहीं है, उस concept में जितने भी points हैं, वो सारे के सारे अपने notes में supplement कर लिजे, अगली बार जब आपको same सवाल दिखेगा, तो क्या बना पाएंगे, बिल्कुल बना पाएंगे, this is called as supplementation, right, तो practice के लिए आपको DPP मिलेगी, DPP के अलावा आप क्या ले सकते हैं, आप punch ले सकते हैं, या आप module ले स सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो, अपने हिसाब से आप चुनाव कर सकते हैं, इससे आपकी practice हो जाएगी, इसके बाद most important thing that you need to take for sure is test, आपके batch में बहुत सारे test हैं, इन test को आपको बहुत seriously, बहुत इमानदारी से देना है, starting से ही, ये नहीं देखना कि भाई, अभी तो हमा syllabus complete नहीं हुआ है, मैं तो end में test दे लूँगा, नहीं मेरे भाई, नहीं, यहाँ पर आपको test शुरू से देने हैं, और बहुत seriously देने हैं, और इन में सबसे important चीज़ जो आपको करनी है, वो है test analysis, सर ये क्या होता है, पहले test में समझ लीजे कि आपका 720 number का test था, और 720 number के test मे से आपके आए 600 number, आपने इमानदारी से test दिया, 600 number का आपको genuinely काम आता था, पर अब आपको ये analyze करना है कि 120 number कहां गए, समझ लीजे 10 question ऐसे थे जो आपको आते ही नहीं थे, आपने पढ़े ही नहीं थे, 10 question ऐसे थे जिनके concept ही आपके lack थे, आप क्या करोगे, आप इन 10 question के concept को पढ़ोगे, और इन 10 question को करने की कोशिश करोगे, अगर आपके 10 question सही बन गए, तो 40 number का जुगार आपने कर लिया और आप खेल आता है, बचे हुए 80 number का, दो आपने bubble गलत भर दिया, यानि आपका 10 number का काम यहाँ पर खराब हो गया, negative marking में, दो आपने bubble error कर दिये, तो अ correct है, इसके अलावा अगर आप देखो, तो 10 number का काम आपने और कर लिया, आप 70 number का काम बचा, यह जो 70 number का काम है, इसमें आप क्या कर रहे होंगे, इसमें आप और देख रहे होंगे, कि मुझसे क्या गलती हुई, क्या मुझसे question पढ़ने में कोई silly mistake हुई, क्या मुझसे answer mark क मैं ठीक से solve नहीं कर पाया, and similarly आपको idea लग जाता है, कि यह जो 600 number है, इनके अलावा बचे हुए जो बाकी के number है, यह कहां से आएंगे, यह आपको पता लगेगा मेरे दोस्त, after analysis, तो आपको अच्छे तरीके से test को analyze करना है, और उसके बाद आपको revision करने है, आप लोग overall आपको कम से कम overall 7-8 revision करने है, अगर आपको 7-8 revision करने है, तो जाहिर सी बात है, आपके resources बहुत confined होने चाहिए, आप अगर एक बहुत मोटी किताब को पढ़ते हो, तो आप उसे बार-बार नहीं पढ़ सकते, आपको चीजों को short करना होगा, you need to make things very crisp, तभी आप चीजों को अच्छे तरीके से समझ पाओगे, otherwise नहीं समझ पाओगे, आपका revision properly इसलिए नहीं हो पाता, क्योंकि एक तो आप उसे timely start नहीं करते, तीन महीने बाद revision करेंगे सर, तब तक पता ही नहीं लगता कि पढ़ा क्या था, तब तक पढ़ा हुआ तो दिमाग से साफ हो जाता है मे आज ही उसका एक छोटा सा revision हो जाए, आखों के सामने से पूरे data को एक बार निकाल लीजिए, ये तीन revision सबसे important होते हैं, ये अगर आपने कर दिये तो मामला set है, ऐसा नहीं है कि तीन महीने बाद करूँगा, उसमें आपको same time ही लगेगा, आज अगर कोई chapter है, वो आपने 10 गंटे में पूरा किया, एक chapter है जो 10 गंटे में पूरा हुआ, तीन महीने बाद इसको करने जाओगे, तो ये 9 गंटे में पूरा होगा, यानि आपने क्या उखाड़ा, कुछ मी नहीं, basic concept आपके, वैसे के वैसे ही हैं, बस repetitive information को आपने काट दिया, यानि पहले जितना ही वक में पढ़ पा रहे हो, फिर आपको उपर-उपर से चीज देखनी पढ़ रही है, 30 मिनट में पढ़ पा रहे हो, 20 मिनट में पढ़ पा रहे हो, और चिट्टी रोबो की तरह ऐसे किताब निकाल रहे हो, आखों के सामने से जटपट exam के time पे, that is revision, उसको revision कहा जाता है मेरे भ है, test आपको इमानदारी से देना है, अच्छे से देना है, क्योंकि खुद के साथ गददारी करके आज तक कोई नहीं जीता, आपको पता है कि आपको एक medical seat अगर चाहिए, तो वहाँ इमानदारी से paper देना पड़ेगा, तो you need to give these tests with full honesty, and आपको revision करना है कई बार, एक question आ रहा है, old NCRT या new NCRT, भाई, old NCRT अब लेने का time नहीं है, go for new NCRT, old NCRT का जितना भी content आपको लगेगा, जितना भी content आपको चाहिए होगा, वो मैं आपको provide कर दूँगा in the lecture itself, along with questions, नहीं NCRT के साथ हम जाएंगे, old NCRT, नहीं हम लोग ले रहे होंगे, अब एक च there's a success planner और a success tracker, गाई student बोलते हैं, sir demotivate हो रहा हूँ, confidence नहीं आ रहा, क्या मेरा selection हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, भाई, हमसे पूछने की जरुरत नहीं है, आप खुद पता लगा सकते हो, आपका selection हो गया नहीं, via this success planner, मैंने जितने भी exam दिये हैं, उन सब के लिए success planner design कि आप समझ लीजिए कि आपके syllabus में अब कितने chapter हैं, botany के syllabus में 7 chapter हैं, पहला reproduction in flowering plants, फिर principles of inheritance and variation यानि genetics का first chapter, molecular basis of inheritance, genetics का second chapter, microbes in human welfare, ecology का first chapter, organisms and population, organism and population के बाद ecosystem and then biodiversity and conservation यानि ecology के तीनों chapter, correct है, अब मेरे दोस्त, अगर आपने sexual reproduction के सारे lecture देख लिए हैं, मेरी सारे वीडियोज आपने देख लिए हैं, लेट से 10 वीडियोज हमने बनाई, तो आप टिक कर देंगे, सर के 10 के 10 lecture done, तो आप जीत के थोड़े करीब जा रहे हो, क्या आपने punch solve कर लिए हैं, या module solve कर लिए है जो भी आप लेते हैं, बिलकुल solve कर लिए हैं, सर, क्या आपने PYQ solve कर लिए हैं, कहां से कहां तक के आराम से देखेगा, 2013 से पीछे मुड के मत देखेगा, है ना, भूतिया PYQs है, डरा देते हैं, है ना, भूतिनी बैठी है इसके पीछे, नहीं देखना है इसके पीछे म उनको उड़ा दिया, बिलकुल उड़ा दिया, पहला माइनर टेस, दूसरा माइनर टेस दे दिया, दे दिया, उसके बाद खुद टाइम लगने पर रिवीजन कर लिया, रिवीजन कर लिया, रिवीजन कर लिया, कर लिया, सारी चीज़ें कर ली, तो क्या इस चैप्टर में और फ्लावरिंग प्लांट्स का सवाल पूछे और आप ना बता पाओ या ऐसी कोई भी ताकत है जो आपको अब सेलेक्शन से रोक ले नहीं आप सिलेक्ट होगे ही होगे अब इस चैप्टर में आपका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता यह चैप्टर आपका डन है चैप्टर आपका खतम कर दिया मॉलेकृट्र बेसस्ट अफ इनएटेंस में टी पी नहीं लगाई और मैंने रिवीजन नहीं किया मैंने पी बार रिवीजन किया है एक बार मेरा मिस हो गया तो क्या इसमें मेरा सेलेक्शन होगा? थोड़े से कम चांसी है मेरे दोस्त मुझे डीपीपी सॉल्व कर लेनी चाहिए एक बर अपना डर खदम करने के लिए और रिवीजन को एक और बार कर लेना चाहिए तो मज़ा आजाएगा तो selection के chances हो जाएगे है ना मैंने notes रिवाइज नहीं करें ecology के बहुत गंदी बात है भाई बहुत गलत बात है मैंने lecture नहीं देखे तो notes कहां से बनाऊँगा revise कहां से करूँगा यहां पर lag हो गया भाई यहां पर band बजने के पूरे पूरे chance है क्योंकि ecology आती है notes से ecology में है NCRT important अपने lecture नहीं देखे notes नहीं बनाए तो खेल खतम यहां तो multiple revisions चाहिए होते हैं तो आपने कोई जुगार ढूंड लिया आपने कोई छोटा सा lecture देख लिया आपने उससे short notes बना लिये तो main information main concept आपका miss हो गया और एक बार अगर main concept मिस हो गया तो concept की तारारा हो जाती है उसके बाद concept वापस मुड़ करके आपकी तरफ नहीं देखता बुरा मान जाता है तो यहाँ पर हमको क्या करने है सारे lecture इमानदारी से देखने है जब भी वक्त लगे और notes भी बना लेने है यह है आपका success planner आज ही इसको बनाएगा इमानदारी से बनाएगा आज ही सारे chapter NCRT से देखिए physics chemistry botany zoology सबका success planner बनाएगे हर पेज पे एक साइड लिखे चैप्टर के नाम और यहां लिखे इतनी सारी चीज़े तो हमें करनी ही करनी है lecture देखना है question solve pyq notes dpp and test के साथ साथ पांच बार revision यह अगर आप करोगे तो मौज हो जाएगी यह है आपका success planner अब आ जाते हैं मुद्दे की बात पर अब आ जाते हैं syllabus decode पर यानि कि इस बार इस साल हमको पढ़ना क्या है एना 11 का syllabus बढ़ा था अगर यहां पर मैं लिख दूं कि 11 का syllabus was greater than greater than 12 का syllabus तो कोई गलत बात रही होगी यह बात एकदम करेक्ट है कि 12 का syllabus comparatively बहुत चोटा है और जब आप इनिशेल चेप्टर को पढ़ लेंगे तो आप यह मान के चलिए कि आपका काम खतम हो चुका है आपको उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना जैसे सबसे फर्स जो चेप्टर है यह है यूनिट रिप्रोडक्शन का जहां आप पढ़ेंगे sexual reproduction अरे वा सर आते ही इतना reproduction in flowering plants और NGO sperms में sexual reproduction हम लोग पढ़ रहे होंगे second unit है हमारी genetics यहाँ पहला चेप्टर है principles of inheritance and variation यह मैं NCRT के हिसाब से बता रहा हूं दोस्त principles of inheritance and variation और दूसरी चीज जो है यह है आपका पूरी biology का समस्त biology का 11-12th botany zoology सब मिला करके सबसे बड़ा chapter that is molecular basis of inheritance that is molecular basis of inheritance फिर आप आते हो third unit पे जहां पर एक ही chapter है छुटकू सा जिसका नाम है microbes in human welfare यानि यह है भी छुटके छुटके organisms के बारे में ही microbes in human welfare यानि इनसानों के लिए microbes क्या अच्छ अच्छे काम करते हैं अभी तक तो हमें यही लगता है कि बिमारी कौज करते हैं लेकिन अच्छे अच्छे काम क्या करते हैं धंके काम क्या करते हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे अगली unit है ecology जहाँ पर पहला जो chapter है यह है organisms and population organisms and population दूसरा जो chapter है यह है सबसे चोटा सबसे आसान एकदम घर का chapter ecosystem organism and population जब आप पढ़ लोगे तो ecosystem को भी आप लपेट के रख दोगे इसके अगला जो chapter है भाया यह है biodiversity आपके डाइवर्सिटी एंड इस conservation यह आपके साथ chapter है यह आपका पूरा syllabus है कि यहां पर अगर मैं आपको बताऊं तो आपका जो syllabus है कि यहना उसमें तीन chapter ऐसे हैं जो आप बहुत जल्दी कर सकते हो मतलब एक दिन में एक सवाल बन जाएंगे उससे आपके बोर्ड के भी सारे सवाल बन जाएंगे आपका बायोजी का सबसे छोटा चैप्टर इकोसिस्टम यह पहले कभी बहुत बड़ा चैप्टर हुआ करता था पहले इसका बहुत फैला हुआ कारोबार था आज के दिन में इतना फैला हुआ कारोबार नहीं है इसमें से दो टॉपिक्स यानि इकोलोजीकल सक्सेशन और इकोसिस्टम सर्विसेज हटा दिये गए है तो अब यह छोटा हो गया है अब इसका एक हिस्सा निकाल लिया गया है और बायो डाइवर्सिटी पहले भी काफी छोटा चैप्टर था तो यह तीन क्या है छोटे छो पुरा मान के चलिए लगबग 42-50 परसेंट आपका सिलेबस इन दो चैप्टरों में छुपा हुआ है इन दो चैप्टरों में इनकी गर्दन जिसने सही से तोड़ दी वह भाई नीट में भी एकदम धूम मचा देगा और बोड में भी धूम मचा देगा यह चैप्टर हमार है प्राइम टार्गेट से इनकी शकलों को बहुत गौर से देखना है हमको क्योंकि अपने दुश्मन पे एकदम खड़ी निगाह होनी चाहिए कि यह हमसे अटपटे चटपटे सवाल पूच सकता है इनको हमें बहुत तगड़े तरीके से डिकोड करना पड़ेगा यहां प यह दोनों चैटर जब पूरे हो जाएंगे तो हम मिठाई बाट देंगे उसके बाद हम बारवी पास हो चुके होंगे यह सब हम लोग आराम से कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं है और कर तो हम यह भी आराम से लेंगे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है पर यह लंबे हैं यह आपकी पेशन्स का इम्तिहान यह करते हैं आपकी पेशन्स टेस्ट कि बेटा तुम मुझे कितनी देर पढ़ सकते हो मैं यह देखता हूँ तो यह आपको बहुत जादा तंग करके रखेंगे एक एक डेडेड़ महीने फसा के रखेंगे यह जो है थोड़े से जादा disturbing chapters होत मुझे अभी भी कह रहे हैं चैट सेक्शन में कि 11 बरबाद 11 बरबाद नहीं रहेगी दोस्त आज ही आपको उसका एक नमूना मिलेगा आज I am going to give you a concrete demo की आपकी 11 कैसे बरबाद नहीं रहेगी लेकिन उससे पहले मैं आपको एक आशवाशन भी दे देता हूँ आपको एक कैरेंटी भी दे देता हूँ यहाँ पर आपकी revision class होंगी complete 11 बॉटनी की मैं ही लूँगा complete 11 बॉटनी की सारी की सारी classes एक एक चेप्टर आपको revise कराया जाएगा secondly जब आपका 12 का syllabus complete हो जाएगा तो complete 12 बॉटनी यानि एक दम end to end biology के पहले पन्ने से लेकर आखरी पन्ने तक हम लोग साथ रहेंगे और यह मैं आपको करवा रहा होंगा इसके अलावा board में हमारा जो target है जो मैं आपको दे रहा हूँ pressurize करने के लिए नहीं पर इतना content आपको मिलेगा यह है 100 on 100 का and आपको neat में जो target मिल रहा है अगर हम average मान के चलें कि 180 number की bot नी आती है हाला कि उससे ज़्यादा की ही आती है तो यह हमारा target है मैं आपको guarantee के साथ कह रहा हूँ day one पे इतने बड़े platform पे अगर मैं यह बात कह रहा हूँ तो इस बात की बहुत value है मैं आपको इतना content दूँगा कि आप यह दोनों चीज़ें पार कर जाओगे अब आप में इतनी हिम्मत है कि आप इतना content ले लो और जो मैं बता रहा हूँ वो कर दो तो वो totally आप पे depend करता है क्योंकि हम हर साल इतने बच्चे पढ़ाते हैं आपको भी पता है हर बच्चे का result सेम नहीं आता स्कूल में भी सेम टीचर 40-50 बच्चों को पढ़ा रहा होता है पर क्या सारे बच्चों का result सेम आता है नहीं because the result lies within you यह result आप देते हो और अगली साल भी हम लोग जब celebration पर मिल रहे होंगे तो आप में से ही कुछ बच्चे टॉप रैंक्स निकाल रहे होंगे और कुछ बच्चे टॉप रैंक्स नहीं भी निकाल रहे होंगे that only depends upon your temperament and your patience and your determination and your persistence की आप इन सारे कामों को timely कर पाते हो या नहीं तो आपको सिर्फ जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको ठीक से कर लेना है और जो मैं homework आपको छोटे मोटे दूँ उनको ठीक से कर लेना है यह दोनों target हम लोग फोड रहे होंगे तो आपको technically 11th और 12th दोनों का एक mixture पढ़ना है इसी साल आपको board examination के साथ भी justice करनी है मैं आपको यह कभी नहीं बोलूँगा कि आप बोड पे ध्यान मत दो बिल्कुल ध्यान दो भाई अगर आपका concern है कि आपको 100 में से 100 number लाने है आपका ध्यान होना चाहिए बिल्कुल हो है उस तरीके से आपका selection नहीं हो पाएगा दोस्त always make sure कि आप पहले इसके साथ justice करें 12th comes first ultra sequence हो गया आप यहाँ पर अब आपके लिए बारवी class का syllabus पहले आना चाहिए 11th comes later 11th का syllabus आपके लिए बाद में आना चाहिए इस चीज़ को दिवार पे लिख लो कहीं इस चीज़ से बिल्कुल भी चूकना नहीं है 1% भी आपको promise करना है कि हम इसी sequence में चलेंगे बारवी हम लोग एकदम साथ साथ लेके चलेंगे और बीच में जब भी हमें वक्त मिलेगा ह हम लोग यारवी के concept भी पढ़ रहे होंगे मैं खुद ही पढ़ा दूगा आपको टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं है मैं खुद ही पढ़ा दूगा लेकिन आपको एक बार determination के साथ ये कह देना है कि सर अब मैं पीछे मुड़ के नहीं देखूँगा अब मैं ये नहीं बोलूँगा कि दो महीने बाद मैं किसी और टीचर से पढ़ूँगा लक्ष 2.0 आ जाएगा लक्ष 3.0 आ जाएगा सर हमें तो सारे free में मिले हुए हैं ऐसे तो मेरे भाई end में हमारी बहुत सारी series आती है ऐसे तो उमीद भी आई है प्रचंड भी आई है महा मैरेथान भी आएगी जिन्दिगी में मौके मिलते रहेंगे लेकिन आप पहले मौके में ही उसके साथ justice कर दो तभी तो आपकी patience test होगी ना तभी तो आपे कच्छे student कहलाओगे कि आपको जो मौका दिया गया आपने उसी में फोर दिया until and less आपके साथ कोई बहुत बड़ी problem ना हो जाए जो मैं भगवान से दुआ करूँगा कि ना हो तब तक आपको इस batch को नहीं छोड़ना है आपको इसी में पढ़ाई करनी है till the end इस चीज़ को एकदम आराम से समझो because एक बार अगर आपको चीज़े छोड़ने की आदत लग गई ना तो वो pile up होती चली जाएगी फिर आप किसी भी चीज़े के लेकर serious नहीं रह पाऊगे क्योंकि आपको यह जो चीज़े छोड़ना है skip करना है procrastination यह बहुत आम लगने लगेंगी and ultimately they will set in your subconscious mind आपको ऐसा लगने लगेगा यार यह तो daily का ही अपना एक time के बाद ना शर्मानी भी बंद हो जाती है आपने कई बार देखा होगा और as a student मैंने भी देखा है कोई घब get diluted आपको फर्क पढ़ना बंद हो जाएगा आप चीज़ों को उतना seriously नहीं लेंगे जितना पहले ले रहे थे and that will cause regret और एक बहुत पुरानी कहावत है कि the pain of preparation is better than the pain of regret आप तयारी करके हार जाओ उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बैट के सोच्ते मत रहो regret मत करो at least उससे बचेंगे न हम लोग तो इसलिए आराम से हम लोग तयारी करेंगे सारी revision classes आपको दी जाएंगी यह जो यहाँ पर लिखा है यह एकदम end to end आपको बिलेगा डरने की कोई जरूरत नहीं है चुरू किया जाए भाईया कहानी को कारेकरम को आगे बढ़ाएं शुरू करें फटा फट बता दीजे दोस्त अब आ चुके हैं हम लोग mode पे and I believe in a simple philosophy zero time pass strategy I do not do any kind of time pass in class end के 5 मिनट हम लोग बैठते हैं students की problem को cater करते हैं class में सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की बाते होती हैं उसमें थोड़े बहुत funny element हम लोग लेकर आते हैं जब भी जरूरत होती है लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ अब पढ़ाई की बात करेंगे इस पूरी साल जो भी हमें कहानी हमने सुना दी अब आपको बीच बीच में जब जब guidance की जरूरत रहेगी तो आपका भाई यहां पर खड़ा है लेकिन आज हम लोग अभी चर्चा करते हैं हमारे syllabus की और श्री गणेश कर देते हैं हमारे syllabus का correct तयार हो दोस्त बहुत शांदार यह जो महानुभाव हैं इनको सबसे पहले तो साधर प्रणाम और चैट में भी एक बार लिख दीजिए महेश्वरी सर ओपी इनका नाम है डॉक्टर पंचानन महेश्वरी और इनको साधर प्रणाम क्यों दुनिया में तो कई scientist हुए हैं कई बॉटनिस्ट हुए हैं कई agricultural legends हुए हैं जिन्हों ने दुनिया के इतिहास को बदल दिया लेकिन इन्हों ने हमें एक ऐसी चीज़ दी है जो हमारे लिए रामबान है जो हमारे लिए हत्यार है जो हमारे लिए हमारा सब कुछ है it is our blood it is our sweat it is our biggest sword हमारी तलवार है क्या NCRT भारत में जब NCRT का पहला edition आया तो उन NCRT books के बनने में सबसे प्राइम योगदान बायलोजी की NCRT book बनने में 1964 किसका था श्री पंचानन महेश्वरी सहब का इसी लिए इनके नाम में ओपी बनता है क्योंकि जिस किताब में इनकी तस्वीर है वो किताब ही इनकी है सबसे पहला point सबसे important point जो हमें यहां पर लिखना चाहिए कि first NCRT biology महेश्वरी सहाब का बहुत important role था जो इन्होंने 1964 में कराया इसके बाद अगर आप देखेंगे तो पंचानन महेश्वरी सहाब जो है इन्होंने एक unique degree करी है unique degree क्या है जैसे राजू था अपना हेरा फेरी वाला उसने क्या हुआ था ITUS इसकी टोपी इसके सर वाली degree है न यहां पर सर ने क्या करी थी एक बहुत prestigious degree है जिसको हम कहते है DSC कहां से करी from Allahabad जिसको अब प्रियागराज कहा जाता है अलाबाद से इन्होंने अपनी DSC करी sir DSC क्या होता है DSC तो सुनी है MSC तो सुनी है DSC क्या होती है DSC in actual is a postdoctoral degree यानि यह जो degree है doctor in science यह actual में PhD के भी बाद होती है है ना PhD के भी बात होती है तो सब पोस्ट डॉक्टरल डिग्री साइन्स में इससे बड़ी डिग्री हुई नहीं है अभी तक यानि PhD is not the biggest डिग्री इसके बाद DSC भी होती है तो इस सब पोस्ट कि डॉक्टरल कि डिग्री जो हमारे महिश्वरी सहाब थे he was one of the most distinguished botanist of the world पूरी भारत में तो इनका नाम था ही लेकिन उसके अलावा पूरे विश्व में इनका नाम था most distinguished botanist plant के बहुत बड़े ज्यानी बहुत बड़े ज्याता माने जाते थे in the world राइट यह बहुत ही जादा बड़ी बात थी सारे भारतियों के लिए इन्होंने भारत को बहुत जगा रेप्रेजेंट किया है इसके लावा अगर आप देखें तो he was inspired by his guru और इनके गुरू का नाम क्या था कि इनके गुरू जो थे बहुत अच्छे आदमी थे इनका नाम क्या था डबल्यू कि डट्जियोन और यह डट्जियोन सहाब बहुत अच्छे आदमी थे मेरे जैसे ही थे क्यों क्योंकि हमेशा चाहते थे कि इनके स्टूडेंट्स इनसे आगे बढ़े इनके he felt that feeling for Pancha Naan Maheshwari साहब जब Pancha Naan Maheshwari साहब अपनी field में तबाही मचा रहे थे तब डिर्जियन साहब को जो feeling आई वो feeling मुझे आपसे चाहिए तो same एक गुरु हमेशा सोचता है कि उसका कोई शिष्ष ऐसा निकले जो दुनिया हिला के रख दे कुछ breakthrough discoveries करे और ऐसे ही कुछ students आप निकलेंगे आगे चलके मैं ऐसा believe करके चल रहा हूं and life में बहुत बड़ा-बड़ा काम करेंगे इनकी studies जो थी वो किस पर थी किस पर पढ़ाई करते थे embryology पर पढ़ाई करते थे यानि plant में embryological development जो था उसके उपर बात करते थे है ना test tube fertilization पर बात करते थे कि प्लांट में आपका artificial fertilization कैसे करी जाए इंट्रा ओवेरियन पॉलिनेशन के बारे में बात करते थे जिसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे हमारे इस chapter के अंदर कि अना इन पे काम किया आपके महश्वरी सहाब ने तो इस सारे चीजें आप चाहो तो लिख सकते हो ना चाहो तो ना लिखें बिकॉज NCRT मैं पढ़ाता हूँ cover to cover एक एक पन्ना एक एक पॉइंट तो वहाँ पर महश्वरी सहाब का जिक्र था तो हमने भी इनका जिक्र किया most important point इनके बारे में यही है हाला कि हम लोग थोड़ा आगे भड़ते हैं अब और syllabus की discussion करते हैं यह चीजे exam में नहीं आएंगी यह सिर्फ आपके reference के लिए कि जब आप NCRT पढ़ें तो आपको confidence आए कि आपने कुछ छोड़ा नहीं है यह आप ना भी लिखें तो चलेगा यहाँ पर देखिये आए चर्चा करते हैं इस chapter के नाम की हमारा पहला chapter क्या है फटाफट सब लोग chat section में लिखी है दोस्ट हमारा पहला chapter क्या है sexual reproduction in flowering plants क्या इस chapter के नाम से आपको कुछ समझ में आ रहा है क्या इस chapter के नाम से हम कुछ decode कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं इस chapter में एक शब्दारा है sexual reproduction और एक शब्दारा है flowering plants ये जो flowering plant हैं ये कौन से होते हैं दोस्त ये जो flowering plant हैं कौन से होते हैं कि फ्लावर कौन से plants में पाये जाता है अगर मैं यहां पर लिख दूं एंजियो स्पर्म्स तो क्या मैं सही हूं अगर मैं लिख दूं यहां पर एंजियो स्पर्म्स तो क्या मैं सही हूं ये सर आप एकदम सही हो एंजियो स्पम्स को ही फ्लावरिंग प्लांट कहा जाता है क्योंकि एंजियो स्पम्स की तीन खास विशिष्टाएं हैं तीन खास प्रॉपर्टीज है पहली प्रॉपर्टी है दप्रेजेंस of fruit यहाँ पर आपका seed के उपर fruit पाये जाता है यानि फल पाये जाता है दूसरे important चीज है the presence of flower यानि full पाये जाता है and third thing is the presence of double fertilization जिसके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे होंगे इस chapter में बहुत detail में यही हमारा final topic है कि इसमें दो प्रकार की fertilization होती है यह तीनों की तीनों जो properties हैं यह सिर्फ और सिर्फ angios pumps में पाई जाती है और कहीं नहीं plant की 5 categories होती है simple से complex की तरफ अगर चलें तो सबसे simple plants क्या होते है algae algae का size बहुत छोटा होता है कई algae microscopic भी होते है इसलिए ने micro algae भी कहा जाता है जो पानी में काई बनाते है and यह usually aquatic होते हैं पानी में ही पाए जाते हैं इसके बाद अगर आप देखोगे तो आते हैं bryophyte बच्चे biology वाले एक बार अपने घर का address भूल सकते हैं पर यह बात अपना जन्म दिन भूल सकते हैं लेकिन यह नहीं भूल सकते कि cell is the structural and functional unit of life कुछ चीज़ें तो हमारे दिलों में गुदी हुई हैं दोस्त as a biologist हमने कमाया ही क्या है यही तो 3-4 लाइने ही तो है जो कि हमारे जीवन का आधार है इसी में से एक लाइन है और पानी के आसपास लेंड पर पाए जाते हैं पानी से बहुत दूर नहीं जा सकते क्यों? क्योंकि इनको gamete transfer के लिए पानी की आफशकता पड़ती है अगर यह पानी से बहुत दूर जाएंगे तो gamete thick से transfer नहीं हो पाएंगे sexual reproduction नहीं हो पाएंगी यह अपनी generation को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे that's why इनका पानी के आसपास रहना जरूरी है third teridophyte bryophyte, teridophyte मिलता जुलता नाम है, मिलता जुलता ही काम है, यह भी आपके पानी से बहुत जादा दूर नहीं पाएंगे जा सकते इनमें एक stage होती है that is called as prothelis, जो पानी के आसपास ही रहना prefer करती है, तो यह भी पानी से बहुत दूर नहीं जाते, then gymnosperm नाम में है gymno और sperm, gymno मतलब naked यानि नंगे पुंगे और sperma का मतलब है seed यानि इनके seed नंगे पुंगे होते हैं इनके उपर फल नहीं होता आप जब आम को खाते हो तो उपर का जब आप main edible part खा लेते हो तो अंदर seed निकलता है यानि seed के उपर fruit available है, तो आम क्या हुआ, angiosperm हुआ जब आप तर्बूज को काटते हो तो उस फल के अंदर से कई seed निकलते हैं, यानि seed के उपर fruit है, तो वो angiosperm हुआ, बिल्कुल हुआ, आपने खर्बूजा काटा, आपने पपिता काटा, उस फल को काटने पे अंदर बीज मिले, seed मिले, तो क्या वो angiosperm है, बिल्कुल है जब gymnosperm को आप देखते हो, तो इनमे नंगे-पुंगे seed ही है, इनके उपर कोई फल नहीं है, इसलिए हम कह रहे हैं कि ये फल का होना, फूल का होना और डबल फर्टिलाइजेशन का होना, सिर्फ और सिर्फ angiosperm में होता है, और कहीं नहीं तो पांच भी कैटेगरी, सबसे important कैटेगरी आती है, angiosperm यानि यहाँ पर sperma, यानि seeds जो है, यह covered है, तो आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पर, इसका मतलब क्या है, angiosperm का seeds are covered by what by fruits fruits से seeds आपके covered होंगे, यह है definition, angiosperm की, आप flowering plant की, अब एक बात यहाँ पर notice करिए, आराम से देखिए, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, all flowering plants show sexual reproduction all flowering plants show sexual reproduction ऐसी जो statement होती है ना दोस्त, एंसियार्टी के अंदर, उनमें यह वाले वर्ड जादा important होते हैं, जैसे all कोई exception नहीं है, सारे के सारे angiosperm sexually reproduce करेंगे, मुझे यह बताइए, क्या कोई ऐसा angiosperm है, जो asexually भी reproduce करता है या, आराम से ऐसा सोच करके बताइए, क्या angiosperms asexually reproduce कर सकते हैं, आराम से बताइए, time लीजे, विशाद is saying banana, रिया is saying false, आप बहुत दूर चले गए मेरे दोस्त, इतना दूर जाने की जरुवत ही नहीं थी, अब बहुत दूर चले गए, क्या आपने गुलाब के पौधे को कभी उसकी सिर्फ डाली काट करके उगाया है, क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपको किसी ने बोला हो, यार गार्डन में गुलाब का पौधा होगाना है, और आप एक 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 गुलाब के पौधे से डाली काट करके नॉर्मली जमीन में लगा देते हो, और आपका पूरा का पूरा पेड़ तयार हो जाता है, कैसा होता है, बिल्कुल होता है, यानि यह जो फ्लावरिंग प्लांट में टर्म यूज करते हैं, वेजिटेटिव ली, वेजिटेटिव प्रॉपगेशन सुना हुआ है सबने, सुना हुआ है सर, एक्जामपल लिखना चाहेंगे, लिख लेंगे सर, एक्जामपल, स्टेम ओफ रोज, और बता दीजिए, अब तो, असेक्शुल रिप् आलू के पौधे को, गिव राइज कर सकता है, कर सकता है न भाई, तो, यहाँ पर कोई सेक्शल रिप्रोड्क्शन थोड़ी हो रहा है, मतलब सारे के सारे, फ्लावरिंग प्लांट, सेक्शल रिप्रड्यूस कर सकते हैं, लेकिन इनके पास और भी चीजे होती है, सेक्ष्य रॉड्रॉड़क्रशन वो है जिसमें वेडियेशन साथ एक दम करिक्ट है तुराब सेक्ष्य रिप्रभेशन उसे कह सकते हैं जısमें डौ पेरेंट्स होते हैं जरूरी नहीं है जरूरी नहीं है प्लाइंडे ग्रमा सेक्ष्य पड़ी नहीं सेम प्लांट भी तो दोनों गैमीट बना सकता है अगर आप देखो तो इसमें एक्जेक्ट डेफिनेशन क्या हो जाएगी सेक्शुल रिप्रोडक्शन इस रिप्रोडक्शन जहां पर दो चीजे हो गैमीट फॉर्मेशन गैमीट फॉर्मेशन गैमीट बने और ये गैमीट आपस में आ करके फ्यूज हो जाए और गैमीट की फॉर्मेशन को क्या कहा जाता है दोस्त गैमीट की फॉर्मेशन को क्या कहा जाता है सर फर्टिलाइजेशन कहा जाता है और इस फर्टिलाइजेशन से बनता क्या है इस फर्टिलाइजेशन से डिप्लॉइड जाइगोट बनता है फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनता है बनता है सर इस प्रोसेस का नाम क्या है इस प्रोसस का नाम क्या है फर्टिलाइजेशन है सर राइट यानि आप यहां पर गेमिट फॉर्मेशन और फ्यूजन के बारे में चर्चा कर रहे होंगे इसे सेक्शुल रिप्रोड़क्शन कहा जाता है अब देखिए आराम से यह जो एंजियो स्पॉम्स हैं यह दुनिया के सबसे एडवांस प्लांट्स हैं सर हो सकते हैं क्योंकि आप ही ने बताया कि 5 तरीके के प्लांट हैं सबसे सिंपल एल्गी फिर ब्रायोफाइट फिर टेरिडोफाइट फिर जिम्नोस्पर्म फिर एंजियो स्पॉम्स यानि यह सबसे कॉंप्लेक्स हुए सबसे एडवांस हुए बिलकुल यह दुनिया के सबसे एडवांस प्लांट से क्यों क्योंकि इन्होंने अपने सीड को प्रोटेक्ट किया हुआ है बाइफ फ्रूट तो एक कवर इनको मिल रहा होता है तो इनके सीड अलग अलग जगा पर जाकर उग सकते हैं तो यह जो एंजियो स्पॉम्स दियार वेरी डॉमिनेटिंग ह दुनिया में लगबग हर जगा आपके पाए जा सकते हैं इतने डॉमिनेटिंग है क्यों क्योंकि इन्होंने अपने आपको अडप्ट कर लिया है अपने आपको बहुत विक्सित बना लिया है जिससे कि यह अपना सेक्शुल रिप्रोड़क्शन कंप्लीट कर सकें तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं एंजियो स्पर्म्स कि और कि मोस्ट कि डवलब्ड प्लांट्स यह अपने आपको अडप्ट करते हैं बहतर बनाते हैं in the adapt to make sure and they adapt to make sure the fromishan of and products of sexual reproduction यह line बहुत इंपोर्टन हे sexual reproduction अगर आप करा रहे हो flowering plants में तो वहाँ पर end product क्या बनेगा मेरे दोस्त फटा-फट बताईए आपका end product क्या बनेगा आपके sexual reproduction के अंदर आपका seed बनेगा और उसके उपर क्या बनेगा fruit बनेगा तो आपका seed बनेगा and उसके उपर क्या बनेगा fruit बनेगा sexual reproduction में यही तो होता है seed and fruit बनते हैं तो यह क्या है आपके end product है किसके sexual reproduction के seed and fruit और यह बनते कैसे हैं अगर आपको ध्यान हो 11 वी में अगर आपने पढ़ा हो यह seed क्या है actual में यह seed आपका fertilized ovule है यह मैं आपको अगले lecture में यानि कल बताऊंगा भी ovule जो है after fertilization seed बनाता है और ovule आपकी after fertilization क्या बनाती है fruit बनाती है correct है fertilized ovule seed बनाता है fertilized ovule fruit बनाती है correct है तो यहाँ पर आपने काफी सारी information देखी अब मुझे बताईए फूलों का आपके जीवन में क्या महत्व है what is the importance of flower in your life क्या आप फूलों का कहीं इस्तेमाल करते हैं सर करते तो हैं कहां कहां इस्तेमाल करते हैं दोस्त सर पूजा पार्ट में इस्तेमाल करते हैं साधू आदमी है बहुत अच्छी बात है सर गर्फरेंड को देते हैं है ना अंदर से दुष्ट आदमी है फूलों के टकराने से भी आप एक feeling of love को convey कर रहे हो किसी को propose कर रहे हो तो भी फूल है ना और किसी की death हो जाती है तो भी उनको फूलों से ही श्रधांजली अर्पित करी जाती है यानि फूलों का महत्व तो बहुत है अपनी अलग-अलग feelings को हम convey करते हैं तो यह जो flowers होते हैं इनकी बहुत जादा value होते हैं यह flowers आपके सुंदर होते हैं तो दिखने में ही मनमोग लगते हैं खूबसूरत लगते हैं तो इनकी aesthetic value होती है इस्थेटिक जिनको देखके ही आप खुश हो जाओ खूपसूरत होते हैं तो घर पे भी लगा सकते हो औरनमेंटल जब भी कोई शादी ब्या होता है तो आपके फूलों से घर को सजाया जाता है है ना औरनमेंटल होते है है ना आपका religious value भी इनकी होती है आप पूजा पार्ट में भी इस्तेमाल करते हो cultural value भी होती है हमारे culture का पार्ट है है ना cultural values भी होती है तो अलग-अलग तरीके से आप फूलों का इस्तबाल करते हो और अपनी अलग-लग feelings को भी आप convey करते हो फूलों को दे करके for conveying different feelings for conveying different feelings हमारी अलग-अलग feelings को भी हम लोग convey करते हैं आपके फूलों को किसी और को present करके चाहे वो love हो आप किसी से प्यार करते हैं चाहे वो affection हो आप अपने दोस्त को yellow color का रोज दे सकते हैं आप उसको बताते हैं कि you are important है ना चाहे वो grief हो यानि किसी के लिए आप उदास हो morning हो आपकी दुखी feeling को आप इस्तमाल कर सकते हो फूलों को यहां पर देखे दोस्त यह जो फूल है यह sexually reproduce करते हैं यह हमारे लिए एक वरदान है यह हमारे लिए वरदान है दोस्त क्यों क्यों कि यह जो हमें फूलों की फूलवाड़ी दिखाई दे रही है इसको हम लोग कहते है मिर्यार्ड ओफ फ्लावर मिर्यार्ड का मतलब क्या होता है फूलों का जुंड एक ग्रुप यानि यहां पर यह जो आपके फूलों की फूलवाड़ी हमको दिखाई दे रही है यह important है क्यों समझ लीजे यहां पर एक फूल पड़ा होता तो इंसेक्ट की नजर इस एक फूल पे जाएगी या इस फूलवाड़ी पे जाएगी सर फूलवाड़ी पे जाएगी दूर से ही दिखाई दे जाएंगे इतने सारे कलर फूल आपके फूल एक साथ तो यह इंफ्लॉरेसंस में पाए जाते हैं जुं तो ये फूल मुझे attract करेंगे, इनके color मुझे लुभावने लगेंगे, और मैं इन फूलों पर जाके बैठूंगा, और ये फूल अपने pollen मेरे उपर dust कर देंगे, यानि ये जो फुलवाडी बनाई जाती है, किसलिए बनाई जाती है? तो एट्रेक्ट इनसेक्ट पॉलिनेटर्स, जिससे कि इनसेक्ट इनके उपर आकर बैठ सकें, सिमिलरली इनके जो color होते हैं, ये भी बहुत जादा आकरशक होते हैं, attractive होते हैं, तो ये फूल colorful क्यों होते हैं? क्योंकि ये इनसेक्ट को attract करना चाते हैं, नॉर्मल हरी भरी तो पूरी दुनिया ही है, उस पे निगाह नहीं जाएगी, लेकिन ये जो फूल है, इन पे निगाह जानी चाहिए, इन पे आपका एकदम से ध्यान जाना चाहिए, तभी तो आपको ये attract कर पाएंगे, that's why they are colorful, डियोड्रेंट का एड देखा है कभी, डियोड्रेंट लगाता है लड़का, उपर से अफसराय दिवार छत एकदम पूरा महला तोड़ के अंदर खुश जाती है, कि वहाँ जनाब क्या खुश्बू है, Similarly, हम लोग भी तो इन फूलों की खुश्बू से बहुत जादा attract होते हैं, इनके भी तो जो scent हैं, जो fragrance हैं, ये हमको बहुत जादा खुश करते हैं, तो ये जो आपके scents हैं, फ्रेग्रेंटिक पर्फ्यूम्स हैं, ये कोई हमारे लिए नहीं है, ये भी insects को attract करने के लिए है, कि कम से कम कोई insect इनको सुंगने के लिए ही आ जाए, और इसके ओपर pollen जाड़ देंगे, यानि कि ये सारी चीजें जो nature को बहुत खुबसूरत बनाती हैं, चाहे वो फूलों का एक साथ पाया जाना हो, चाहे वो फूलों का बहुत रंगबिरंगा होना हो, चाहे वो फूलों का खुश्बुदार होना हो, ये सारी कि सारी चीजें actual में क्या हैं, to attract insect pollinators, यानि ये स उस पे वो पॉलन ट्रांसफर कर देंगे, तो इंसेक्ट यहां पर एक डाकिय का काम करते हैं, एक फूल से पॉलन उठाएंगे, दूसरे फूल पर जाकर के अपनी बॉड़ी जटक देंगे, जैसे आपने कई डॉक्स को देखा होगा, क्योंकि बॉड़ी पे जब पानी लग नहींच्व बॉड़ी मिला। है ये तो इस सारी चीज़े क्या है इन एक्टवल दे ओल्ल आर shoot of sexual reproduction sexual reproduction करने के लिए ये सारे के सारे क्या है जुगाड है इनको aid of sexual reproduction कहा जाता है और ये जो fool है ये जो fool है मेरे भाई ये आपके sight है जगा है sexual reproduction की क्योंकि ये जो fool है इसी पर तो male और female sex organs पाए जाते है तो flowers क्या है flowers are the sites of sexual reproduction sexual reproduction के लिए male और female sex organ चाहिए वो कहाँ पाए जाते हैं आपके फूलों पे ही पाए जाते हैं तो flowers are the sites of sexual reproduction करेक्ट है यहां तक सब को clarity है एक बार फटाफट तारारा इंदर चैट सेक्शन प्लीज फटाफट एक आईडिया दीजिए एक बार बताईए कि यहां तक सारी चीज़े क्लियर है नहीं बहुत बेसिक बाते हैं आगे पूरे चप्टर में यहीं रिपीट होंगी आराम से कर लिख लीजेगा नोट्स मिल जाएंगे टेंशन मत लीजे एना सिर्फ आराम से अभी सुन लीजे कि हम क्या क्या बाते बता रहे हैं पूरे चैप्टर में आज तो एकदम जनरल इंट्रोडक्शन है ना घर की बात करेंगे एकदम आगे चलके थोड़ा सा और आगे हम लो लोगों से तो उनको फूल दे करके उनको हम लोग इंप्रेस भी करते हैं अब देखे यार एक पड़े लिखे और एक गधे में क्या फर्क है सर पढ़ा लिखा आदमी सिर्फ दिखता पढ़ा लिखा है और बात सही भी है अब आप किसी नॉन मेडिकल के स्टूडेंट से जाकर पूछेंगे अब आप किसी जे एस्पिरेंट से जाकर पूछेंगे भाईया ये क्या है तो बोलेगा फूल है और हम आप से पूछेंगे कि ये क्या है आप भी कहते हो fool है तो actual में हम fool हैं भाई हम गधे हैं अगर एक J-Spirant भी उतना बता पा रहा है जितना हम बता पा रहे हैं तो हमने कुछ नहीं उखाड़ा biology लेके इसलिए हमको एक ऐसी definition बनानी पड़ेगी जिसको सुन करके लोगों की हालत खराब हो जाए J-Spirant को कह देना ये तुम्हारे लिए fool होगा हमारे लिए इस दे ओर फोलोजिकल एंड एम्रे लोजिकल मार्वल ऐसे चौड में बोलना है यार इंग्लिश में बोलना है एकसंट का भी ध्यान रखना है तो साइंटिस्ट ने क्या कहा फूल को और बाइलोजिस्ट हम सब के लिए हम सारे भाईयों के लिए और बहनों के लिए ये फूल क्या है फ्लावर इस morphological and embryological marvel and site of sexual reproduction जो हम पिछली slide में भी लिख चुके है है ना for us it is morphological and embryological marvel and site of sexual reproduction आज के बाद बता देना कोई फूल दिखे तो किसी जैए एस्पिरेंट के सामने शेखी माननी हो कि ये क्या है तो बता देना भाई ये सिर्फ फूल नहीं है ये morphological और embryological marvel है है ना चोड़े हो जाना बहुत ज्यादा अब ये morphological और embryological marvel सुन तो लिया गुरू जी पर है क्या पहले हम तो जान ले पता लगा आधा ग्यान लेकर के चले गए शेखी मानने है ना सामने वाले नहीं बैंड बजा दी अगर वो एक फ्लावरिंग पेड है तो आपका ध्यान किस पार्ट पे जाएगा फूल पे जाएगा तो morphologically अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा attractive पार्ट है most attractive और आई catching पार्ट आँखों को भाने वाला क्या है आपका फूल ही तो है और embryological वया embryonic development यहीं तो होती है है जाएगोट कहां बनेगा female के अंदर ही तो बनेगा और female पार्ट कहां है फूल में ही तो है तो embryological डवलप्मेंट अकर्स हेर embryological development यहां पर होती है तो यह morphological marvel भी है दिखने में सबसे खूबसूरत और embryological marvel भी है यहीं पर आपका embryo बनेगा करेक्ट एंड site of sexual reproduction यानि यहां पर male और female sex organs पाए जाएंगे है ना sex organs कहां पाए जाते हैं flower पे ही पाए जाते हैं तो यहां पर क्या पाए जाएंगे male का symbol होता है यह and female का symbol होता है यह तो male and female sex organs are found correct है दोस्त यहां तक सबको समझ में आया फटा फट एक बार बता दीजिए यहां तक सबको clarity है या नहीं क्या क्या पड़ा है हमने एक बार दोबारा repeat कर देते हैं दोस्त कोई कंजूसी कोई कामचोरी नहीं करेंगे यहां तक की सारी बाते एक और बार repeat कर देते हैं देखें यहां पंचानन महेश्वरी सहाब इनका जन्म जैपूर राजस्थान में हुआ और इन्होंने अपनी डियस्सी डॉक्ट्रेट इन साइंस अलाबाद से कंप्लीट करी NCRT का पहला एडिशन बनने में 1964 में इनका बहुत महत्वपूर योगदान था यह पूरी दुनिया के सबसे परम प्रख्यात बॉटनिस्ट में से एक थे इनके जो गाइड थे इनका नाम था डबल्यू डॉट जयोन सहाब जो हमेशा चाहते थे कि पंचानन महेश्वरी लाइफ में बहुत अच्छा करें तो इन्होंने एंब्रियो लॉजी पे काफी काम किया टेक्सोनॉमिक स्टडीज में भी एंब्रियो लॉजी को इंटिग्रेट किया टेस्ट्यूब फर्टिलाइजेशन पे काफी काम किया है ना इम्मेच और एंब्रियो कल्चर पे काम किया इंट्रा ओविरियन पॉलिनेशन पे काम किया जो कि आपको नहीं पढ़ना होता पर पढ़ लिया है तो बहुत अच्छी बात है कुछ ना कुछ नया ही सिखा फ्लावर आपके जुंड में पाए जाते हैं ग्रुप में पाए जाते हैं जिससे इंसेक्ट को एट्रेक्ट कर सकें फ्लावर कलरफुल हो सकते हैं जिससे कि ये अगेन इंसेक्ट को एट्रेक्ट कर सकें लेकिन इनसान भी इनसे काफी सारी चीजें डेराइव करता है कई सा तो आपका रोज है तो गुलाब जिल बनाने में इस्तमाल होता है तो देरार अलोट अफ लार्स जिनको हम इस्तमाल करते हैं तो हमारी जो भी फिलिंग्स है वो हमेशा से हम कनवे करते आए हैं वाया फ्लावर्स और यह जो फ्लावर है यह sexual reproduction में अपना main role अदा करते हैं क्योंकि male और female reproductive organs यहीं पाए जाते हैं जो मैं आपको अभी structure में बताऊंगा देखे sexual reproduction मतब यहां gamete बन भी रहे हैं और gamete fuse भी हो रहे हैं तो gamete के fuse होने से क्या बनेगा जाइगोट बनेगा right and angiosperm flowering plants को angiosperm कहा जाता है जिनकी तीन खास properties है फूल का present होना फल का present होना और double fertilization जो की आगे आने वाले lecture में हम detail में पढ़ेंगे जितने भी flowering plant हैं यह sexually reproduce करते हैं लेकिन asexually भी reproduce कर सकते हैं वेजिटेटिव प्रॉपेग्यूल से भी reproduce कर सकते हैं हर angiosperm चाहता है कि वो अपने आपको adapt करें जिससे वो make sure कर पाए कि उसके seed और fruit properly बने जिससे वो अलग-अलग जगा जाकर उग सके flower की definition biologist के लिए क्या है दियार morphological and embryological marvels यानि एक कुदरत का करिश्मा है मेरे दोस्त जो की दिखने में भी सबसे खूब सूरत है और आपके embryological marvels भी है इनमें embryonic development भी होती है आपके seed भी यही बन रहे होते हैं है ना क्योंकि embryo किसके अंदर होता है inside seed होता है तो आपका seed भी यहीं आपका बन रहा होता है कि यह यह हमने देखा कि अब हमारा आज का सबसे important topic कि सबसे important topic हाव flowers are formed यह फूल आखिर बनते कैसे हैं अराम से देखेगा यह आपकी जमीन है है ना हिस्सा मांगने मता आजाना आपकी जमीन है मतलब हमारी जमीन है हम बना रहे हैं है म convention site इस जमीन पर उसमेज बंक्र हमने 150 बोय तो उपर की साइड़ क्या बनाएगा स्पेसार मना आगा और नीचे की साइड़ वह root की apex पे पाए जाने वाले cell, tip पे पाए जाने वाले cell, क्या कहलाएंगे, root apical cells, और यह continuously divide करते हैं, तो इनको meristematic cell कहा जाता है, तो यह है आपका RAM, यानि आपका RAM, root apical meristem, और यहाँ पर आपका shoot apical meristem है, यानि shoot की tip पे पाए जाने वाले cell, shoot apical meristem, जिसको हम लोगों ने क्या बूला, साम बूला, साम बूला, root apical meristem और shoot apical meristem के cell, यह जो shoot apical meristem के cell होते हैं न, यह हवा में तो cell add करेंगे नहीं, नीचे की side cells add करेंगे और पूरी shoot बनाएंगे, और यह root apical meristem के cell, नीचे मिट्टी में तो cell add करेंगे नहीं, उपर की side cells add करेंगे और पूरी root बनाएंगे, यह बात हमें पहले से पता है, नहीं भी पता तो कोई बात नहीं, अब पता लग गई, अब मेरे दोस्त, यहाँ पर आपको full बनाना है, तो जब आपको full बनाना होता है, तो एक signal generate होता है, शूट एपिकल मेरिस्टम के cells जो है, यह किसमें convert हो जाते हैं, शूट एपिकल मेरिस्टम के cells जो है, यह किसमें convert हो जाते हैं, यह convert हो जाते हैं आपके, floral meristem में floral है ना flower के alphabet आ रहे है ना floral meristem में यानि ऐसी meristem जो कि आपका flower बनाएगी तो ये कब convert हुआ floral meristem में जब signal आए to make flower है ना when decision of flowering is taken जब डिशीजन ले लिया प्लांट ने कि हाँ भाई आप तो फूल उगाना ही है उस टाइम पर शूट एपिकल मेरिस्टम फ्लॉरल मेरिस्टम में कनवर्ट हो गए अब यह जो फ्लॉरल मेरिस्टम के सेल्स है यह आपके डिवाइड करना शुरू कर दिये और डिवाइड करके इन्होंने फ्लावर के अलग अलग पार्ट बना लिये है फ्लावर के अलग अलग पार्ट बना लिये है ठीक है यहां पर देखे इन्होंने क्या क्या बना लिया इन्होंने हरे भरे सैपल बना लिये है इन्होंने रंग बिरंगी पंखुडिया यानि बना लिया राइट इन्होंने क्या बनाए सारे के सारे पार्ट बना लिये इन्होंने आपका सेपल बना लिये इन्होंने आपके रंग विरंगी पंखुडिया यानि पैटल बना लिये इन्होंने आपका मेल सेक्स ओर्गन यानि एंड्रोशियम बना लिया और इन्होंने फीमेल सेक्स औरगन यानि गाइनो इस्यम मना लिया पर पंगा क्या हुआ आराम से देखेगा 11 लिंक करके पढ़ा रहा हूं अभी जब दिखाऊंगा तो होश उड़ जाएंगे एंड तक रहना इस सेशन में आराम से देखना यह जो सारी की सारी चीजे बनी है अलग अलग नोडस से बनी नोडस जहां से आपके पत्ते उगते हैं वहां से अब फूल के पार्ट उग रहे हैं तो यह क्या है आपके अलग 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 नोडस से अलग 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 नोडस से आपके अलग अलग फ्लावर के पार्ट उगे यस अलग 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 नोडस से आपके अलग-अलग flower के part उगे yes पर क्या अच्छे लग रहे हैं नहीं सर अच्छे नहीं लग रहे फूल तो एक साथ ही अच्छा लगता है इतना फटा हुआ फूल हमें नहीं चाहिए तो यहां पर क्या हो गया यहां पर आपके यह नोड के बीच का जो space होता है ना इंटर नॉड यह नोड के बीच में चोथ्पेस होता है ना इंटर् नॉड यह आपका short हो गया यानी नोड्स आपके पास पास आ गए तो मैंने यहां पर क्या लिखा इंटर नॉड control हो गया एनड एक्सेस आपकी कंदेंस हो गयी एक्सेस आपकी तोटी हो गई एक्शेस आपकी कंडेंस हो गई, एक्शेस छोटी हो गई, यानि कि यहाँ अगर आप देखेंगे, तो यह सारे नोड इतने पास-पास आगए कि हमें लग रहा है, कि सेम जगा से ही सारे के सारे flower के पार्ट उग रहे है, ये आपके sepal, ये आपके petal, यह आपका सेंटर पे काइनोशियम फीमेल रिप्रोड़क्टिव पार्ट एंड उसके बाद आपका मेल रिप्रोड़क्टिव पार्ट यह चारों चीज़े आपकी सेम जगा से आ गई एक्सिस इतनी छोटी हो गई कि यह सारी चीज़े एक साथ आपकी दिखाई देने लगी यह है आपका फ्लावर अब आराम से सुनिएगा दोस्त अब एक ऐसा कॉंसेप्ट पढ़ाऊंगा दिमाग के तार पूरे के पूरे अच्छे तरीके से एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे आराम से देखना मैं कह रहा हूँ कि फ्लावर के अलग अलग पार्ट अलग अलग नोड पे बने फिर यह सारे नोड पास पास आगई यानि एक्से चोंडेंस होई तो फूरे फूल एक जैसा बन गया ऐसा लग रहा है एक ही जगा से सारे पार्ट सा राइस हो रहे है इना तो axis condensed हो गई आप यहां पर अगर आप देखे तो कुछ changes हुए यहां पर आपकी पहले कली बनती है बडड बनता है तो फूल बनता है ना तो आपके यहां पर कुछ changes हुए कैसे चेंजिस हुं मौर्फो लॉजिकल चैंजेज़ कै से के आपका कली से फूल जब बनाए knocks On doc है मौर्फो लॉजिकल चेंजिस हुए तब जा के आपका बड़ से फ्लावर बना है एंड बड से फ्लावर बनाने के लिए भाई कली से फूल बन रहा है जब आप भी कली से फूल बनते हो जब आप भी बच्पन से जवानी में पैर रखते हो तो हॉर्मोनल चेंजिस आते हैं बिल्कुल आते हैं जवानी में एड्रेनलीन रश होता है कोई किसी को कुछ नहीं समझता मेरे भाई हमेशा ये लगता है कि मैं ही सही हूँ मैं ही सबका बाप हूँ बाकि सब गदे हैं ये फिलिंग बहुत बार आती है और कई लोगों को आती होगी गुस्सा एकदम चरम सीमा पर रहता है ये दुनिया ऐसे क्यों नहीं चल रही जैसा मैं चाहता हूँ ऐसा लगता है कि टेस्टोस्टेरॉन का लेवल एकदम बूस्टेड रहता है कि एना ऐसा लगता है कि हाथ में किसी की बाई का जाए बस 120 पे एकदम पूरा का पूरा यूनो एक्सेलरेटर ऐसा जीरते हुए निकल जाओं कि क्योंकि हमारे अंदर भी तो हॉर्मोनल राज आता है मेरे दोस्ट फीमेल्स के अंदर भी तो ऑस्टोजन प्रोजेस्टेरॉन भरता है आपके अंदर भी तो टेस्टोस्टेरॉन एड्रेनलीन भरता है तो फ्लावर के अंदर भी जो प्लांट में हमने दो हर्मों के बार में पड़ा था इसमें एथायिलीन आपका फ्लावरिंग की शुरुवात करता है इस ताहें आफ लींड येसिएट करता है और और रоже फ्लावरिंग को प्रक्राब करता है किस है ना तो कुछ याद दिलाता हूं मेरे दोस्त याद नहीं है तो कोई बात नहीं जो लिखवा रहा हूं वह लिख लीजिए है ना आपका जो इताइलीन है कि इट इनीशियेट्स कि लावरिंग कि इन पाइनेप्पल कि एंड ऑग्जेन कि प्रमोट्स एक बार इनीशियेट्स कर दिया है अगर आपका इताइलीन ने इट प्रमोट्स कि लावरिंग इन पाइनेप्पल पाइनेप्पल तो बोलने की बात है और भी प्लांट्स में फ्लावरिंग का जो काम है कौन कराते हैं और इथाइलिन एक शुरू कर रहा है एक आगे बढ़ा रहा है करेक्ट है दोस्त एकदम करेक्ट है अब देखें एक्च्वल में क्या हुआ यहां पर देखें मैं आपके लिए कुछ लेकर क्या हूं यह है एक दतूरे का फूल यह है एक दतूरे का फूल आराम से देखेगा अब इस दतूरे के फूल के इतने पार्ट को अगर आप देखें तो this is a bud, ये एक bud है, जो टिंगा सा दिखाई दे रहा है ना, मेरी उंगली के जस्ट पीछे, सारे पत्ते हटा देता हूँ, जो टिंगा सा दिखाई दे रहा है, this is a bud, तो पहले एक पेड़ पे क्या आया, bud आया, जो शू टेपिकल मेरिस्टम के सेल थे, वो फ्लॉरल मेरिस् जिसमें आपको क्या लगे, morphological and hormonal changes लगे, ये आपका दतूरा यहाँ पर बन करके तयार हो जाता है, ये आपका दतूरा बन करके तयार हो जाता है, तो flowering हमको यहाँ पर करानी थी, तो hormonal changes आये, morphological changes आये, access आपकी क्या हो गई, condensed हो गई, correct है भाई, यहाँ तक समने सीखा, स of flower, किस-किस को याद आया, मैं जानता हूं, थोड़ा सा blur है, पर obviously, अब camera जो है, वो board पे ज्यादा shifted है, तो समझ नहीं आएगा आपको, फिर भी एक बार दिखाने की कोशिश करता हूं, देखे, I hope it is clear now, यह जो उंगली के just नीचे दिखाई दे रहा है, blood है पर इतना तो पता लग रहा है, हरे color का कुछ है, तो यह क्या है आपका, बड है, कली है, और तोड़ के दिखा देता हूं, आसपास के सारे पत्ते तोड़ देता हूं, अब उजार देंगे आज दतूरा को, जो है आपकी, यह क्या है, कली है, बड है, टोटा सा बड, ठीक है, यह मेरे भाई, यह क्या है आपका, पूरा का पूरा फूल है, तो बड से यह बनाया, तो embryological, आपके यहाँ पर, hormonal और morphological, sorry, changes हुए, यह हमारा भाई, he is back, काली चरन बैक, है ना, जिन जिन को नहीं पता, इसका नाम है काली चरन, इसने हमारी काली चरन आ गया है तो इससे आप कैलिक्स और कोरोला की confusion मिटा देते हो, काली चरन बैया के नाम से ही कैलिक्स और कोरोला की confusion भाग जाती है, सबसे outermost कौन होगा आपका, सबसे outer most part कौन सा होगा आपका flower का यहाँ पर आप देखिए कली के अंदर यह जो आपके colored part है अंदर है बाहर आपका क्या है protective part है यानि पत्ते बाहर की side है सैपल बाहर की side है colorful part अंदर है तो सबसे बाहर क्या होगा आपका सैपल होगा तो सैपल को हम किस से represent करेंगे के से हमेशा याद रखेगा अला कि नाम है इसका कैलिक्स तो सी से start होता है लेकिन के से represent करेंगे तो काली चरन इसे हमें पता लगता है कि सैपल को के बोला हमने इसके अंदर क्या है भईया पैटल है इसके अंदर क्या है आपका पैटल है रंग भी रंगी पंखुडिया है तो इसके अंदर क्या है पैटल आए और पैटल को रेप्रेजेंट कर देंगे सी से तो इसका नाम क्या हो जाएगा कोरोला तो आप कैलिक्स और कोरोला दोनों ही सी से थे, तो confusion होती है, कौन सा क, कौन सा सी काली चरन आ गया, जो बाहर की साइड है, यानि सेपल, वो क, जो अंदर की साइड है, यानि पैटल, वो सी, यहां पर देखे, आ गया, A for androsium, यानि male sexual part, androsium, यानि male sex organ, and आपका गया, यानि gynosium, आप में से कुछ लोग आगे चलके डॉक्टर बन रहे होंगे, जाहिड सी बात है है न, तो gynosium, कई लोग gynecologist भी बन रहे होंगे, gynecologist, gyneic, यानि female के डॉक्टर है न, तो यहां पर क्या हुआ, gynosium, यह gynec से ही word लिया गया है, इसका मत्तब क्या है, female sex organ, female sex organ, correct, तो यह जो सारे के सारे part है, जो reproduction में help करते हैं न, इनको क्या कहा जाता है, essential floral parts, यह essential होते हैं, तो इन्हें essential holds या essential parts कहा जाता है, और यह जो आपके directly, sexual reproduction में help नहीं कर रहे होते हैं, कैलिक्स, को रोला यह कहलाते हैं, non essential, या, accessory parts, जैसे आप जब phone लेने जाते हो, तो phone is the main thing, essential, उसके साथ accessory भी मिलती है न, charger, है न, power bank कभी किसी के साथ extra उठा लिया, है न, आपका tempered glass, बाकि सारी चीज़े accessory है, main क्या है आपका, main है आपका phone, इसी प्रकार से flower, जो कि एक reproductive organ है, प्लांट का, reproductive structure है, तो इसमें जो reproduction से संबंदित organs है, यह essential हुए, बाकि सारी चीज़ें आपकी accessory हुई, correct है, यह चार चीज़ें आपको देखने को मिलती है, तो इसके बाद structure बना लेते हैं, यह हमारी final slide है, इसके बाद आपको कुछ नई चीज़े, अब, बताऊंगा मैं, है न, आराम से देखे, यहाँ पर है fool की dandy, fool की dandy, fool में dandy बहुत ज़रूरी है दोस्त, है न, valentine's day अभी कुछ दिन पहले गया ही है भाईया, हमारे भी कुछ मित्र दोस्त, fool खरीद रहे थे, और एक-एक fool का भाव सुनके मुझे पता लगा, कि value dandy की है भाई, fool की नहीं है, fool तो वैसे भी ready पर हर दिन मिलते ही है, मैं खुद पूजा पार्ट के लिए कई बार fool ले करके आता हूँ, तो मुझे बहुत सस्ते मिलते हैं, लेकिन वैलेंटाइन के जो fool थे भाईया, उनकी value थे, उनकी लंबी dandy की वज़े से, इतनी लंबी dandy दे दो भाईया, कि वही fool जो 10 रुपे का है, वो 500 का हो जाए, तो इस dandy की कीमत भाउत है, इसको हम लोग ऐसे ही हलके में ले रहे थे, पर यह dandy जो है, कीमती है भाई, फूल की कीमत dandy से ही है, इसके उपर पाया जाता है आपका एक receptacle, receptacle मतलब platform जिस पर बाकी सारी चीज़े present हो, correct, platform है, अब center पर क्या पाया जा रहा है भाईया, center पर पाया जा रही है आपकी female, center पर पाया जा रही है आपकी female, that is gynosium, correct है, इसके बाद आपका just इसके बाहर की side पाया जा रहे हैं आपके क्या, आपके male, समझ लीजे, दो बना लिए, दस बना लो चाहे, है ना, शद्धा है भाई, अपनी मन मर्जी है, कितने भी बना सकते हैं, है ना, अभी reference के लिए कितने भी बना सकते हैं, असलियत में किसमें कितने होते हैं, यह हम अलग-अलग families में पढ़ रहे होंगे, है, यह है आपका petal, एंड यहाँ पर हरा भरा आपका क्या है, सैपल है, यह चार पार्ट थे, चार पार्ट थे भाईया, एकदम चार पार्ट थे, देखे, चारो पार्ट की शकल देखे एक बार, यह जो आपकी डंडी है इसको हम क्या कह रहे हैं इसको हम कह रहे हैं पैडी सेल या फिर डंडी को इंगलिश में क्या कहते हैं इंगलिश शब्द है स्टॉक बाइलोजिस इसका कोई लेना देना नहीं है यहां पर यह जो मोटा part है इसको हम क्या कहते हैं ठेलमस जिस पर बाकी सारे flower के part attach होते हैं इस ठेलमस को प्यार से क्या कहा जाता है receptacle भी कहा जाता है यानि कि एक platform की तरह काम कर रहा है जिसके उपर बाकी सारी चीज़ें पाई जाएंगी receptacle मतलब reception यानि platform जिसके उपर बाकि सारी चीज़े पाई जाएंगे यहाँ पर अगर आप देखें तो सबसे बाहर के side क्या होगा आपका sepals, हरे भरे sepals, इसके अंदर के side क्या होंगे आपके petals, colorful petals इसके और अंदर की side क्या होंगे आपके androsium male androsium और सबसे अंदर की side क्या होंगे gynosium female gynosium जिनके structure के बारे में और detail में चर्चा कर रहे होंगे यहाँ आपकी nectaries हो सकती है याँ यहाँ आपका nectar भरा हुआ हो सकता है fruity भरी हुई हो सकती है जिसको पीने के लिए भी कई insect आपके पूल के पास आते हैं nectar भी होता है यह है आपका structure of flower एक चीज जो मैं जान बूच के miss कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको उस चीज के बारे में बहुत कुछ बताना चाहता हूँ जो लीफ होती है न एक प्लांट पे जो लीफ लगी होती है न उस लीफ के बेस पे कई बार छोटे छोटे पत्ते जैसे ही structure लगे रहते हैं जिसको stipule कहा जाता है similarly इस फूल के डंडी पे भी कई बार कुछ छोटा सा structure लगा हो सकता है उसका नाम क्या है उसका नाम क्या हो सकता है मेरे दोस्त उसका नाम क्या हो सकता है अगर आपको morphology जरा से भी याद है इसका नाम क्या हो सकता है ब्रैक्ट इसका नाम हो सकता है ब्रैक्ट अगर ये ब्रैक्ट अगर ये लीफ जैसा दिखने वाला ब्रैक्ट सच में हरा भरा है if green अगर ये हरा भरा है तो ये आपका protective भी हो सकता है जब full आपका पूरा developed नहीं होता कली के form में होता है तो ये आपका protective भी हो सकता है एंड आपका इसके अलावा क्या हो सकता है प्रोटेक्टिव भी हो सकता है और हरा भरा है तो थोड़ा भूत फोटो सिंथेसिस भी कर सकता है लेकिन अगर यह colorful है इफ colorful तो इस colorful ब्रेक्ट का क्या काम है मेरे भाई colorful है रंग बिरंगा है तो इट कैन attract pollinator यह insects को attract करने का भी काम कर सकता है पॉलिनेटर को attract करने का भी काम कर सकता है यहां देखिएगा यह जो ब्रेक्ट है अगर कुछ प्लांट में पाया जाता है तो उन्हें क्या कहा जाता है ब्रेक्टिएट ऐसे प्लांट जिनमें ब्रेक्ट पाया जाता है उन्हें bractiate कहा जाता है BR से represent करते हैं अगर bract present है अगर bract present है तो plant को bractiate कहा जाएगा और अगर bract absent है तो इसको क्या कहा जाएगा E eliminate हो चुका है bract E bractiate यानि eliminate हो चुका है E for eliminate हो चुका है bract BR तो E bractiate कहा जाएगा कि सर कुछ ऐसा बता दीजे रामबान की मौर्फलाजी भी याद हो जाए अभी लो भाई मैप देखना पड़ेगा बस कि सर ये क्या है अगर आप याद करना चाहते हैं कि कौन-कौन से प्लांट ब्रेक्टियेट होते हैं तो मैप देख लीजे मैं थार्य सर ये क्या है अब सि मतलब है स आ रहा है इसके अंदर तो आलू बैंगन की फैमिली सोले ने सी हमारे मौर्फोलाजी का पार्ट और तीन नई फैमिलीज हमारे सिलेबस में एड हुई है M का मतलब मालवे सी जिसमें आता है हमारा मेन माल जो हमें बहुत पसंद है भिंडी ए का मतलब एस्टेरेसी जिसमें आता है आपका सनफलावर और ससुराल गेंदा फूल गेंदा और आपका पी जिसमें आता है अनाज, गेहूं चावल, बाजरा, मक्का पोएसी हमारी खाने पीने वाली फैमिली इन चारों फैमिली में ब्रेक्ट पाया जाता है बाकी फैमिली में ब्रेक्ट नहीं पाया जाता है सी मैप से याद करो टफ से टफ क्वेशन आए जंड कर देंगे भाई क्वेशन को है ना, इतना भी टफ क्वेशन आया बाकी बच्चा यह question नहीं बना पाएगा आप पूछोगे कौनसी कौनसी फैमिली में ब्रेक्ट था गैरेंटी देता हूं नहीं बना पाएगा कि यह question हमने quiz में कराए था है ना कुछ 11-12% के आसपास result आये था क्योंकि आइडिया ही नहीं है लेकिन मेरे दोस्त यहाँ पर सी मैप अगर मैप देख लिया तो ब्रेक्टियेट प्लांट्स एक दम से याद हो जाएगे करेक्ट यहाँ तक सब को सब कुछ पता है दोस्त करने चुट्टी अब मैं आपको कुछ और दिखाता हूं है ना यह हम लोग कल कर लेंगे कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं क्योंकि अगले लेक्टर में बताना ही पड़ता तो यह हम कल कर लेंगे, अब मैं क्या करवाता हूँ, जैसे मैंने आपको पूरा का पूरा लेक्चर हाथ से लिख करके पढ़ाया, correct, अब मैंने हाथ से लिख करके लेक्चर पढ़ाया, अब मैं आपको NCRT का word to word दुबारा read कराऊंगा, जैसे scientist है, तो इनसे question नहीं बनता, त और चर्चा करते है NCRT की, हम लोग बहुत लखी है कि plant आपके sexually reproduce करते है, क्यों भाईया, उसमें हम लोग कैसे लखी है, क्योंकि plant के sexual reproduction के complete होने के लिए उसने कई जुगार लगा रखे है, जैसे कि insect को attract करने के लिए scent और perfume बनाता है, तो हमारे लिए भी अच्छी बात है, ह पूल अपने आपको रंग विरंगा करते हैं, जिससे insect उन पर आके बैठे, हमारी आखों के लिए भी यह बहुत अच्छी चीज है, हम भी बहुत खूबसूरत नजारे देखते हैं, है ना, और आपके बहुत सारे फूल, फुलवारी बनाते हैं भाईया, मिल जुलकर हो जाते हैं, कि इन फ्लॉरेसंस में पाए जाते हैं, तो इंसक्ट इनको देखके खुश होते हैं और हम भी, तो इस सारे के सारे एक्च्वल में टूल्स हैं, एड्स हैं, सेक्ष्वल रिप्रोडक्शन की, जितने भी फ्लावरिंग प्लांट थे, all फ्लावरिंग प्लांट जो कि क्या है, आपका fruit and seed, यानि fruit बना रहे हैं और इसके अंदर क्या पाए जाएंगे, आपके seed पाए जाएंगे, ये भी बन रहे हैं, एंजियो स्परम्स अगर आप देखें, यानि फ्लावरिंग प्लांट अगर आप देखें, तो इनके साथ हमारी relationship बहुत पुरानी है, फूल जो हैं बहुत खूपसूरत होते हैं, aesthetic pleasure मिलता है इनको देख करके, घर पे सजावट के लिए लगाये जा सकते हैं, है ना समारों में कोई आ रहा है, उसके उपर बरसाये जा सकते हैं, religious और cultural value है, भगवान को भी चड़ाये जा सकते हैं, अपना किसी के प्रति प्यार दिखाना हो, affection यानि दोस्ती यारी दिखानी हो, खुश हैं या दुखी है, grief और morning के time पर भी fool का इस्तमाल कर सकते हैं, to a biologist, हम सब के लिए fool क्या हैं दोस्त, हम सब के लिए दियार morphological and embryological marvels, ये कुदरत का करिश्मा है, जो कि बहुत खुबसूरत है, morphologically दिखने में and embryologically बह जैस्तरीन है, इसमें embryological development होती है, and sexual reproduction तो होगी ही, ये है आपका एक fool, जहां पर ये female part है gynosium, इसका stigma style ovary, आपको पता होगा, नहीं पता है, बता देता हूँ, सबसे उपर वाला part है stigma, जिस पे pollen आकर के land करता है, ये जो tube है, ये है style, और नीचे का जो सबसे मोटा part है, ये इनमें होते हैं कई stamens, ये जो male part दिख रहे हैं, कई सारे हैं, ये stamens है, इसमें आपका उपर वाला part है, गोल मटोल, ये है एंथर, और ये लंबी डंडी जो है, ये है filament, बीचे आपको रंग बिरंगी पंखुडी दिखाई दे रही है, पैटल, और ये है आपका सेपल, जहां पर आपका nectar भरा हुआ हो सकता है, ये वो part है जहां पर आपका nectar भरा हुआ हो सकता है, यानि fruity भरी हुई हो सकती है, correct, आप देखे, ये हम लोगों नहीं पढ़ा है, इसको हम लोग, नहीं नहीं, यहां पढ़ लेते हैं, जब flower आता है एक plant में, उससे पहले decision बनाना पड़ता है, एक plant को की flowering करनी भी है नहीं, एक बार decision बन जाए, तो hormonal changes आना शुरू हो जाते हैं, right, तो hormonal and structural changes आ जाते हैं, आपकी जो apex है, आपका जो shoot apical meristem है, उसके cell floral meristem में convert होते है, और आपका पहले bud बनता है, और फिर आपका full बन जाता है, कली से full बन जाता है, तो इस floral meristem में, यानि उसके cells अलग-अलग चीज़े बनाना स्टार्ट करते हैं, पहले floral bud यानि कली बनाते हैं, और उसके बाद पूरा full बना लेते हैं, और इस full में male female part होते हैं, androsium, gynosium, जो sexual reproduction में help करते हैं, correct, यहां तक आज का, पूरा का पूरा काम हो गया, अब मैं आपक आपको कह रहा था कि मैं आपको 12th के साथ 11th automatically करा दूँगा, जैसे मैंने आपको अभी family malvacy, esteracy, family poesy और solenity का एक character बताया, कि इनमें bract होता है, similarly मैंने आपको और भी चीज़े बताई, जो 11th से direct relevance में हैं, तो मैंने एक चीज तयार करी है, NCRT reading के बाद हर lecture में, NCRT linker, यानि आज जो हमने concept पढ़ा, वो कहां कहां किस किस concept से मिल रहा है, ये भी हम सिखेंगे, जैसे हमारा inflorescence part है, नई NCRT का, तो आपने देखा कि शू टैपिकल मेरिस्टम किस में convert हो रही थी, फ्लॉरल मेरिस्टम में convert हो रही थी, अलग-अलग जो node थे, इन पे flower का अलग-अलग part बन रहा था, है ना, तो different kind of flower parts या appendages आपके अलग-अलग node पे बन रहे थे, इन nodes को हमें पास लाना था, यानि इंटर nodes को हमें क्या करना था, अभी हमने complete किया, यह सारी बाते अलग-अलग नोट्स में हैं, यानि जब आप 11th revise करने जाएंगे, आपको कुछ नया नहीं लगेगा, similarly आगे देखिए, अब हमने flower को reproductive unit बोला, क्योंकि इसमें male और female reproductive organs पाये जाते हैं, चार kind of hole यहाँ पर पाये जाते हैं, इनके बारे में हमने पढ़ा, यहाँ stalk और pedicel है, जिसको dandy कहा जाता है, और इसके उपर मोटा part है, थेलमस और receptacle, जिसके उपर सारे के सारे flower के part पाये जाते हैं, कैलिक्स और कोरोला आपके accessory, floral parts थे, और androsium और gynosium आपके क्या थे, यह आपके reproductive यानि essential floral part थे, और कुछ ऐसे plants जैसे की lily, जिसमें कैलिक्स और कोरोला एक जैसे ही होते हैं, इनमें आप फर्क नहीं कर सकते, इन्हें आप parianth कहते हैं, तो कैलिक्स को हमने लिखा K से, कोरोला को हमने लिखा C से, parianth को हम लोग किस से लिखते हैं, इसको हम लिखते हैं P से, नई बात पता लगी, पता लगी सर, 11th का inflorescence और the flower वाला part आपका यहाँ ड़, मैंने आपको यह भी बताया था, कि auxin जो है, यह promote करता है flowering को, जब hormonal change हो रहे थे तो, तो auxin से, plant growth and development chapter से, यह line उठा करके लेकिया आया, और initiate कौन कर रहा था, flowering आपका, ethylene कर रहा था, तो ethylene से, आपकी यह line उठा करके लेकिया आया, यानि जब आप auxin ethylene पढ़ेंगे, उसको 12th class से link कर रहे होंगे, जब आप morphology पढ़ेंगे, उसको 12th class से link कर रहे होंगे, and vice versa, एक साथ, सारा का सारा काम कर रहे होंगे, हम लोग, जितना link हो सकता NCRT को, ऐस question की, and आप time आगया है, पंचायत का बहुत जल्दी आपको रिलीव कर देंगे, मुश्किल से 3-4 मिनट, कुछ questions हैं, हमारे पास आज पोल नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि आप chat section में जवाब दें, और जल्दी जल्दी 2-3 मिनट में आपको हम free कर देंगे, फटा-फट बता रहा हूँ, वही आपका बहुत ज़्यादा है, इससे उपर अगर कुछ करना हो, तो आप पंच्या मोडियूल के सवाल कर सकते हो, फटा-फट बताए, end product of sexual reproduction are, end product क्या थे, fruit और seed, fruit भी यहाँ पर है, और इसके अंदर क्या होंगे, seed होंगे, yes, flower तो आपका पहले से पाया ज देखिया हूँ, जिस दिन बड़ा topic होगा, 10, 12, 20 सवाल क्लास में ही कर लिया करेंगे, तो खेली खतम हो जाएगा, घर जाके छुट्टी आराम से फुटबल खेलो, है न, flowery culture, अब एक नई चीज़ सिखाऊंगा, अब यहाँ पर जब मैं आपको कोई सवाल दूना, तो उस पाना, flower को cultivate करना, is floriculture, इसके अलावा एक और शब्द आता है, जो आपको सुनने में आएगा आगे चलके, horticulture, horticulture में क्या होता है, आप कोई भी plant उगा रहे हैं, चाहे वो flowering plant हो, उसके flower की आप खेती कर रहे हैं, आप vegetable उगा रहे हैं, या उसके fruit जो है, इनको आप commercialize कर रहे हैं, अगर सिर्फ flower, एफ एल ओ आर, तो florikulture, अगर flower, vegetable, fruit, सब, तो horticulture, अब मार कर ये उत्तर फटा फट, अब तो पता लग गया होगा, florikulture क्या है, florik, एफ एल ओ ओ आर, एफ एल ओ ओ आर, florikulture क्या होँआ, बहा है, सिर्फ और सिर्फ लावर, कोई fruit नहीं, कोई सीड नहीं, सिर्फ और सिर्फ लावर, florikulture, नाम से पता लग रहा है, horticulture होता तो क्या-क्या होता, अभी notes में add करो, supplement करो, this is supplementation technique, आज, वो सारी चीज़े हम लोग देख रहे होंगे, जो हम हमेशा करेंगे, कुछ भी DPP में नया मिले, कुछ भी किसी question में नया मिले, just add it in your notes, your notes will become super powerful, horticulture add किया, आगे बढ़िये, match the given options with correct labeling, labeling देखो क्या है, छोटा diagram है, मैं आपको बता देता हूँ, यह आपका enter है, तो यह आपका जो A है, it is your filament, तो A filament किसमें आ रहा है, इन दोनों में आ रहा है, तो A और D गलत हो गए, ठीक है, C क्या है आपका यहां पर, stigma, style, and over e, तो C क्या है, आपकी over e हो गए, C क्या है आपकी over e हो गए, एक में ही है, तो B is the correct answer, yen क्या है, D क्या है, stigma, हाँ डी है स्टिग्मा और यह क्या है यह है आपका स्टाईल तो भी है स्टाइल हाँ सारी चीज़े जो कि आपका आंसर है अगला सवाल देखें इस सवाल बड़े खतरनाक होते हैं फटाफट मार्क करिए और मैं कहरा हूं आज ही आपको पढ़ाया है और इसमें कई बच्चे गल्ती करेंगे और अपनी गल्तियों को साथ साथ नोट करते हुए चलना है जो कि रिडिफ्रेंशेशन कराते हैं फॉर्दर ड्लॉप्मेंट ऑफ्लोरल प्राइम ओड्या में है ना गलत कई लोग भी मार कर रहे हैं री डिकरेंशेशन नहीं कराते हैं डिकरेंशेशन कराते हैं पहली बार Merystrom कोई Permanent Cell बना रहा है तो टिस्ट सिफरेंशेशन नोट री किरेंशेशन दूसरी बार डिकरेंशेशन थोड़ी हो रही है री डिकरेंशेशन लिखके कैसा question आपके सामने डाल दिया कि आप सोचोगे उत्तर कुछ और है लेकिन उत्तर क्या है एसे फसाऊंगा भाई आगे चलके से क्वेशन का स्टेंडर्ड बढ़ता जाएगा तो आपको आडिया लएगा इन फ्लॉरेशन्स आर फॉर्म्ड विच बियर फ्लॉरल बड्स एंड फ्लावर पहले आपका कली आती है फिर फूल आता है तो यह तो सही बात है इनकरेक्ट कहा हुआ इन फ्लावर मेल एंड फीमेल रिप्र्डुर्डुक्टिव स्ट्क्चर्टर्स आर अंड रोशम एंड गैनोशम एंड रोशम मेल है फीमेल गैनोशम है विच बिल डिफ्रेंशेंट चेंड डिफ्लॉरलाइक्टst डिफ्लोप करेक्ट है matches? री डिफ्रेंशीएशन नहीं इस एक शब्द से आपकी NCRT की पढ़ी हुई, पूरी की पूरी लाइन खतम हो गई, उत्तर इस A, correct, उत्तर इस A, मार किया है हमने, correct, आगे देखिए, reproductive organ of flower does not comprises, reproductive organ इन में से कौन सा नहीं है, reproductive part कौन सा नहीं है, androsium male reproductive part है, जो stammens का मिलकर बना होता है, है ना, यानि कि आपका यहाँ पर enter filament होंगे, गाइनोशum is the female reproductive part, तो यह जो आपका टैपल है, या parent है, यह आपका male और female से related नहीं है, जो आपका पेरियन था ना, लिली के अंदर, जहाँ, कैलिक्स और कॉरोला एक जैसे होते हैं, उसी को टैपल कहा जाता है, तो तर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यह आपका सेपल पेटल का ही भाई है, टैपल, तो यह reproductive organ नहीं है, यह आपने यहाँ देखा, homework का आपका यह है, कि अगर आपके पास module है, तो exercise 1 का 1, 2, 3, 5 question, exercise 2 का 1 question, क्योंकि हमने आज बहुत जादा पढ़ाई, नहीं करी है, चोटा topic पढ़ा था, और objective NCRT punch में, यह जो initial heading है, इसी के 10-12 question है, आप वो भी कर सकते है, right, यार मैं genuinely बहुत excited हूँ, और इस batch को बहुत अच्छे तरीके से हम लोग lead करने वाले हैं, तो please make sure कि आप लोग बहुत serious रहें, बहुत sincere रहें, बहुत उमीदे हैं, मुझे आपसे as a friend, as a दोस, as a बड़ा भाई, तो उन चीज़ों को हम लोग बहुत ही प्यार से ले करके चल से आपको biology समझ में आ रही होगी, effortless बना देंगे botany, यानि आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, जो class में करा रहा हूँ, उसके बाद जाओ, खेलो, कुदो, botany का time कहीं भी devote करो, chemistry को दो, physics को दो, that's completely your choice, I'll make sure that you need not, need any kind of extra resource for botany other than your brother, that's it, मेरे अलावा आपको किसी चीज़ की जरुरत है ही नहीं, मैं आपके लिए पूरी महनत करके खुद ही notes बना दूँगा, खुद ही सब कर दूँगा, जो आपको additional चीज़ चाहिए for your examination, one day before examination, one month before examination, I am just a message away, I am going to look forward to every comment, every message, जो भी आपका batch पे आएगा, जो भी constructive criticism होगा, वो भी मैं लेने के लिए एकदम तयार हूँ, I need to do my betterment also, मैं भी अपने आपको बहतर बनाने पर दिनरात काम करता हूँ, तो मुझे कोई problem नहीं है, अगर आप मुझे को कहीं पर भी correct करते हो, या आप मुझे कोई भी ऐसी चीज़ बताते हो, जो मुझे और करनी चाहिए, मैं जितना भी सक्सम हूँ, मैं आपके के लिए सब कुछ देने के लिए तयार हूँ, and I am very very thankful कि मुझे batch मिला, कि अपने अरजुनास के साथ I would be spending one more year, यह जो जर्नी एक साल की थी वो अब दो साल की हो जाएगी, and we will be sharing a great bond for lifetime always, जैसा कि हम बाकी जार्विस के साथ share करते हैं, तो बहुत ही जादा amazing journey होने वाली है, I I am supremely excited, and I hope कि आप लोग अपना प्यार और अपना भरोसा मुझ पर जताएंगे, और अगर आप मुझसे पहले कभी नहीं पढ़े हैं, मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूँगा, कि give me two-three classes time, and that's it, वहीं पर आपको पता लग जाएगा कि आपका decision जो है, वो मैं गलत नहीं ह होने दूँगा, I'll give my 110% to be connected with all of you guys, and I'm expecting that 100% from you also, that we can create wonders, इस बार का जो result आए, वो effortless आए, खुशी से पढ़ेंगे, मौत से पढ़ेंगे, लेकिन result ऐसा आएगा कि सब लोगों की आँखें फटी की फटी रह जाएगे, and I can make that sure, है ना, आराम से करेंगे दोस्त पढ़ाई, क मज़े मज़े में पढ़ेंगे, है ना, all right everyone, sorry थोड़ा ज्यादा टाइम लग गया, because आज हम लोगों ने काफी extra बाते भी करी है, related to our batch commencement, लेकिन अब क्योंकि कल से सिर्फ और सिर्फ syllabus की बाते हो रही होंगी, तो थोड़ा आपको timely ही छोड़ दिया जाएगा, वही आपका 1 गंटा 45 मिनट के आसपास की जो class timing है, उसी पर आपको छोड़ दिया जाएगा, है ना, right, और mad easy के notes आपके साथ हैं, तो आप यह मत सोचे कि कुछ लिखना पड़ेगा, अगर आप देखें, तो आज मैंने जो भी यहाँ पर लिखवाया है, already उसका 99% part mad easy के अंदर है, तो mad easy बॉटनी सर्च करिए, pw store पे, amazon पे, और आराम से उसको ले करके main focus सुनने पे, समझने पे लगाईए, concepts को, question solve करने पे लगाईए, वो book इसलिए लिखी गई है, जिससे आपका time बचे, है ना, तो हमेशा थोड़ा-थोडा time का हम लोग, यहाँ पर ध्यान रखेंगे, so thank you so much guys, lots of love, जेहिंद, मैं मिलता हूँ आपसे कल एक और pentabulous session के साथ, जहाँ पर हम अपने syllabus को, core syllabus को start कर रहे होंगे, आज तो हमने बहुत basic बाते करी हैं, general बाते करी हैं, कल थोड़ा और depth में घुसेंगे चीज़ों की, और बहुत मज़दार concepts के साथ, हम हमारे syllabus को शुरूव कर रहे होंगे, तब तक के लिए अपना खयाल रखिए, और पढ़ाई करते रहे हैं, और आज का session अगर बहुत मज़दार लगा, तो वीपू सर, open the comment section, उससे मेरा moral बहुत boost होगा, और आप सभी के positive comments की, मुझे बहुत जादा जरूरत है, और मुझे इंतजार रहेगा, I'll be looking forward to everyone who is supporting, तो मिलते हैं आप से कल, तब तक के लिए शुक्रिया, bye bye, take care, खुश रहो, आज की class खतम, मौच करो, यह homework अगर करना है, तो कर लेना, otherwise कल कर लेंगे हम लोग कल की class के बाद, अभी चिल मारो, आराम से family को थोड़ा time दो, क्योंकि आगे चलके वक्त थोड़ा और cutting हो वाला है, हम लोग आप से थोड़ी जादा मेहनत की उमीद कर रहे होंगे, तो अभी जब तक आपका syllabus space नहीं पकड़ता, तब तक थोड़ा बहुत family को time दीजिए, और अपने health पे भी थोड़ा बहुत गौर फरमाईए, बाद में हम लोग पढ़ाई लिखाई में एकदम ड का झालता हॉत कर दो West City चक रहे होंगे, हम लोग दो आपका दीजिए उना बहुत